Hello hello sir, welcome back. अब आज हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं NPO का। अगेन हम लोग कौन सा सेशन में है सर? 2022 का Board exam, जो Term 2 का Board exam है उसके लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 41, क्वेश्चन नंबर 41 पे आते हैं अब। और यहां पर दिया हुआ है हम लोग को रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट, है ना भाई? तो रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट दिया हुआ है। अरे भाई भूल गए हम, पहले आएगा इंट्रो इन 3 2 1, सही है। अब शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 41। चलिए, from the receipt and payment account and additional information of Friends Club for the year ended 31st March 2019। तो रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट दिया हुआ है, हम लोग को बनाना है इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट। तो बैलेंस शीट अभी नहीं बनाना है, हम लोग को सिर्फ इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाना है यहां से, लेकिन कुछ कुछ एडजस्टमेंट दिया हुआ है नीचे में, है कि नहीं? तो यहां पर बोल दिया क्लब का बैलेंसेस था, एसेट लायबिलिटी का, फर्नीचर को लेके बोल दिया है, तो ये सब हम लोग को काम आएगा मोस्ट प्रोबेबली शायद डेप्रिसिएशन लेकर। देखिए लास्ट पॉइंट में दिया डेप्रिसिएशन, तो जैसे जैसे आता है सब्सक्रिप्शन को लेके कुछ एडजस्टमेंट आने वाला है, आउटस्टैंडिंग सैलरी को लेके एडजस्टमेंट है, है ना, सब्सक्रिप्शन मैंने पहले ही बोल दिया, फर्नीचर का डेप्रिसिएशन को लेके एडजस्टमेंट है, तो थोड़े बहुत ही एडजस्टमेंट है, बहुत ज्यादा नहीं है, और बाकी सारा नॉर्मल आइटम है। तो इसमें हम लोग फिल्टर आउट करेंगे कौन कौन सा जाएगा इनकम एक्सपेंडिचर में, कौन कौन सा नहीं जाएगा, ठीक है। चलिए सर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो एक प्यारा सा फॉर्मेट बना लेते हैं। तो ये बन गया अपना फॉर्मेट फटाफट। देखिए डेट कॉलम नहीं रहता है, पहले ही बोल दिया मैंने, डेट कॉलम, जर्नल फोलियो का कॉलम, ये सब नहीं रहेगा आपका इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में। क्यों नहीं रहता है सर डेट का कॉलम? क्योंकि बनता ही है इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट 31 मार्च को। बैलेंस शीट में कभी आप डेट का कॉलम देखे हैं? नहीं ना। क्यों? क्योंकि वो बनता ही एंड ऑफ द ईयर, इसीलिए। तो आ गया सर इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट। चलिए सर डिस्कशन शुरू करते हैं। और यहाँ पे आ गया अपने लिए सारे के सारे एक्सपेंडिचर्स, यहाँ पे आ गया सारा का सारा इनकम, और यहाँ पर अमाउंट प्लेस कर देंगे हम लोग। चलिए ठीक है, ऐसे फॉर्मेट और डिटेल्ड होता है, बट अभी स्टार्ट करते हैं। चलिए अब यहाँ पर देखिए इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट कब बना रहे हैं हम लोग, एज ऑन 31 मार्च। तो लिख लीजिएगा income expenditure account as at 31 March या ड्यूरिंग द ईयर 31 मार्च, इस तरीके से लिख दिए। अब स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला आइटम देखिए, सॉल्व करने का सिस्टम होता है सर, एक एक करके सारा आइटम को टिक ऑफ करना है। मतलब आप ऐसे ही रैंडमली कहीं से भी कुछ मत लीजिए, नहीं ऐसे नहीं करते हैं सम। सम को बहुत ठंडा दिमाग से एक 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 करके सॉल्व किया जाता है, सही है। चलिए तो क्या करेंगे हम लोग, हम लोग सबसे पहले रिसीट पेमेंट अकाउंट देखेंगे। और रिसीट पेमेंट अकाउंट में पहला आइटम क्या दिया हुआ है, टू बैलेंस बीडी 50,400। ये नहीं आएगा, ये हम लोग का इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में नहीं आएगा, तो इसको कैंसिल कर दिया हमने, सही है। फिर दिया हुआ है डोनेशंस, ये इनकम है सर, जनरल डोनेशन है, स्पेसिफिक नहीं है, नॉर्मल डोनेशन 44,000 सर, छोटा सा एक टिक मार लिए भर। अब यहां पर लिख लीजिए बाय डोनेशंस, बाय डोनेशंस 44,000 आ गया भाई इनकम साइड में, खत्म। देखा इस तरीके से एक एक करके सब टिक करते चलो। Sale of old sports material, sale of old sports material, तो पुराना स्पोर्ट्स मटेरियल बिक गया, पुराना स्पोर्ट्स मटेरियल बिक गया। अब क्वेश्चन है ये आएगा कि नहीं आएगा, सोचने वाला चीज है, क्या ये आएगा नहीं आएगा। अब यहां पर सर टेक्निकली देखा जाए तो नहीं आएगा। स्पोर्ट्स मटेरियल आप बेचो, स्पोर्ट्स मटेरियल क्या है, स्पोर्ट्स मटेरियल एक फिक्स्ड एसेट है। अगर आप स्पोर्ट्स मटेरियल खरीदते हो तो वो बैलेंस शीट में जाता है, अगर बिकेगा तो उसको भी बैलेंस शीट से उड़ाओगे, उसको आप इनकम एक्सपेंडिचर में नहीं डालोगे। This is not an expense, this is a capital revenue, capital expenditure capital revenue है, तो ये सर यहां पर नहीं आएगा। समझ में आ गया। लेकिन अगर इस पे प्रॉफिट या लॉस बोलता तो वो इनकम एक्सपेंडिचर में आ जाता, वरना ऐसे बैलेंस भी नहीं आता और स्पोर्ट्स मटेरियल का सेल भी नहीं आएगा। अब दे दिया सर हम लोग को सब्सक्रिप्शन, तो सब्सक्रिप्शन पूरा मिला है हम लोग को 66,600। अब इसमें से बोल रहा है 1600 लास्ट ईयर का था, इस साल का मिला है 60,000 और आने वाले साल के लिए मिला है 5,000। अब ऐसे तो सर सम के बनाना बड़ा मुश्किल है, मुझे पता है सम बनाना मुश्किल हो जाएगा, इसीलिए आप करेंगे एक छोटा सा प्यारा सा वर्किंग नोट, और वर्किंग नोट में आप बनाने वाले हैं सर Subscriptions Account. आप बनाएंगे Subscriptions Account. Subscriptions Account का फॉर्मेट मैंने 10 बार बोला है, फिर से मैं एक बार फटाफट यहां पर बता देता हूं, है कि नहीं। तो यहां पे आता है टू बैलेंस बीडी, ये होता है ओपनिंग आउटस्टैंडिंग। यहां पर आता है बाय बैलेंस बीडी, इसको हम लोग बोलते हैं ओपनिंग एडवांस। फिर आता है टू इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट, और यहां पर आता है बाय रिसीट पेमेंट अकाउंट, ये आता है सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड, पूरा साल में कितना का सब्सक्रिप्शन आपको मिला। और फिर उसके बाद देखा जाता है to balance CD, this is the closing advance, end में कितना एडवांस मिला है नेक्स्ट ईयर के लिए, अभी कैरी फॉरवर्ड होगा। और यहां पर by balance CD, this is called closing outstanding, अभी भी कितना मिलना बाकी है इतना कुछ करने के बाद, सही है। ये हो गया अपना सब्सक्रिप्शन का फॉर्मेट। सर ये लगेगा हम लोग को बार बार, तो मैं एक काम करता हूँ ना, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, है ना, आलसी आदमी है हम, कॉपी कर लिया मैंने। अब मुझे हो गया शांति, अब मुझे हो गया शांति। अब आगे बढ़ते हैं सर, अब आगे बढ़ते हैं। चलिए सब्सक्रिप्शन में यहां पर क्या दिया, पूरा साल में कितना मिला है, 66,600, करेक्ट, 66,600। तो इसको प्लेस कर देते हैं हम लोग रिसीट पेमेंट अकाउंट में, 66,600 मिला है, और ये 66,600, सही, इतना तक क्लियर है। अब उसके बाद देखिए, अब उसके बाद देखिए आप 66,600 हो गया। अब इसमें क्या दिया हुआ है, 2019-20 के लिए, यानी कि नेक्स्ट ईयर के लिए इसमें 5,000 रुपीज है, तो ये एडवांस हो गया सर। तो एडवांस इन दी एंड हम लोग लिख सकते हैं यहां पर 5,000, क्लोजिंग एडवांस इस साल जो 66,600 मिला है उसमें से 5,000 नेक्स्ट ईयर को जाएगा, तो 5,000 हो गया क्लोजिंग एडवांस, वो मैंने लिख दिया। और क्या है सर, 18-19 को बिलोंग करता है 60,000, इसको होल्ड पे रखो, ये कंसेप्ट को होल्ड पे रखो। और 17-18, 17-18 को बिलोंग करता है 1600, मतलब पिछला साल को बिलोंग करता है, पिछला साल को बिलोंग करता है। तो लास्ट ईयर मेरे को कितना मिलना चाहिए था लास्ट ईयर, अब छोड़ो अभी यहां पर क्योंकि सब्सक्रिप्शन का एडजस्टमेंट बाकी है, तो जब सब्सक्रिप्शन का हम लोग एडजस्टमेंट करेंगे ना, ये वाला और ये वाला, तब हम लोग इसको ध्यान दे देते हैं, नहीं तो अभी कर लेते, अभी कर लेते, क्या ही जा रहा है, क्या ही जा रहा है, चलिए स्टार्ट कर देते हैं, अभी जब पकड़ लिए तो खत्म करते हैं। लास्ट ईयर का हम लोग को बोल रहा है 1600 रुपीज मिला है, और आप ये एडजस्टमेंट को पढ़िए, ऑन फर्स्ट अप्रैल 2019, यानी कि ओपनिंग सब्सक्रिप्शन इन एरियर था 2000, ओपनिंग आउटस्टैंडिंग इन एरियर्स माने आउटस्टैंडिंग, ओपनिंग आउटस्टैंडिंग था कितना 2000 और मिला कितना 1600, तो था कितना 2000, तो 2000 रुपीज ओपनिंग आउटस्टैंडिंग में डाल दिया हम, लेकिन मिला कितना है मेरे को सिर्फ 1600, तो बचा कितना 400 अभी भी मिलना बाकी है। तो ये जो 400 मिलना बाकी है ये अभी भी आउटस्टैंडिंग है, तो क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग में, क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग में हम लोग लिख देंगे 400, यहां पर एक तो ब्रैकेट करके 400, ये लास्ट ईयर का अभी भी मिलना बाकी है, और भी आउटस्टैंडिंग है, और भी आउटस्टैंडिंग है। देखिए एडजस्टमेंट में लास्ट ईयर का फुल पैसा नहीं मिला अभी तक, वो तो आउटस्टैंडिंग है ही, प्लस उसके साथ साथ यहां पर बोल रहा है the club had 75 members each paying an annual subscription of 1000। तो क्लब में टोटल मेंबर कितना है 75, और हर एक जन कितना सब्सक्रिप्शन पे कर रहा है 1000, तो टोटल मेरा कलेक्शन कितना होना चाहिए 75,000। 75,000 मेरे को इस साल मिलना चाहिए, इस साल को बिलोंग करता है, तो इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में डाल दीजिए 75,000, इधर में आएगा 75,000, मतलब इतना मिलना चाहिए, लेकिन इस साल का मेरे को मिला कितना, इस साल का मेरे को मिला कितना 75 मिलना चाहिए, लेकिन इस साल का मिला कितना, लास्ट ईयर का तो हमने बात कर लिया 1600 मिला, आने वाले साल के लिए 5000 मिला, इस ईयर के नाम पे कितना मिला 60,000, मिलना था 75, मिला कितना 60, तो अभी भी आउटस्टैंडिंग कितना 15,000। तो ये सर हम लोग यहां पर लिख देंगे 15,000, इसमें ऐड कर देंगे 15,000। तो देखिए अभी 15,400 मिलना बाकी है, ओपनिंग एडवांस नहीं दिया हुआ है क्वेश्चन में, अपना सब्सक्रिप्शन अकाउंट कंप्लीट। सर ऐसे देखा जाए तो आपको सब्सक्रिप्शन अकाउंट बनाने का भी जरूरत नहीं था, क्योंकि इनकम एक्सपेंडिचर का अमाउंट डायरेक्टली हम लोग को 75,000 मिल गया, मिल गया। बट डायरेक्टली चेक करने के लिए देख लेते हैं हम लोग का लेजर मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा है, मैच कर जाना चाहिए। 2000 आ गया, 75,000 आ गया, 5,000 आ गया, ये हो गया 82,000, और इधर देख लेते हैं 66,600 प्लस 15,400, ये भी आ रहा है 82,000। तो अपना सब्सक्रिप्शन अकाउंट मैच तो करिए, हम लोग का लॉजिक 100% करेक्ट है।
लॉजिक चेक करने के लिए, वरना अगर आपको खाली इनकम एक्सपेंडिचर का फिगर चाहिए था, आपको लिटरली सब्सक्रिप्शन कुछ नहीं करना था। इतना जो मैंने कर दिया ना, इसमें तो दो बैलेंस शीट भी रेडी हो जाए। <laughs> आपको सिर्फ ये इनकम एक्सपेंडिचर का फिगर चाहिए था 75। तो आपको क्या लिखना है फाइनली इनकम एक्सपेंडिचर में, यहां पर आपको लिखना है by subscriptions, by subscriptions account 75,000। Sir ये आपको करना है, बस ये लिखना था और कुछ भी नहीं। तो सर डायरेक्टली मल्टीप्लाई करके लिख सकते थे, हाँ लिख सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर पता कैसे चलता कितना आउटस्टैंडिंग और क्या है, पता लगाना क्यों है सर? बैलेंस शीट के लिए। बैलेंस शीट बनाने नहीं बोला तो छोड़ दो, बट ठीक है, हाँ मैंने कर दिया, अपने लोग ज्यादा पढ़े लिखे। चलो तो <laughs> सब्सक्रिप्शन आइटम डन। फिर आता है एंट्रेंस फीस। एंट्रेंस फीस तो नॉर्मल इनकम हो गया 1,20,000, तो यहां पे लिख लीजिए by entrance fees, by entrance fees account 1,20,000। Sir comma लगा दिया अचानक से, लो भाई हर जगह लगा दी, खुश। उसके बाद, उसके बाद फर्नीचर परचेज्ड फर्स्ट दिसंबर को कितना है 1,20,000। तो फर्नीचर का परचेज तो नहीं जाता है, तो फर्नीचर यहां पर हम लोग परचेज किए कब है, फर्स्ट दिसंबर को। तो फर्नीचर हम लोग के पास पहले से भी था, देखिए फर्नीचर मेरे पास पहले से 1 लाख का था और अभी और नया फर्नीचर आ गया है। कब आया? फर्स्ट दिसंबर को। अगर फर्स्ट दिसंबर को आया है तो दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, कितना मंथ्स हुआ? 4 मंथ्स। तो इस पे डेप्रिसिएशन लगेगा 4 मंथ्स के लिए, और जो पहले से है हम लोग के पास उस पे तो पूरा 12 मंथ्स का लगेगा। सो 12 मंथ्स पे फर्स्ट मशीन का लगेगा और 4 मंथ्स पे ये सेकंड वाला मशीन पे लगेगा डेप्रिसिएशन। निकाल लेते हैं भाई। तो 1,20,000 पे डेप्रिसिएशन निकालना है, 10% पर एनम दिया हुआ है क्वेश्चन में, यहां पर ये रहा depreciation on furniture 10% per annum, third adjustment दिया हुआ है ना भाई, थर्ड एडजस्टमेंट दिया हुआ है 10% पर एनम। तो 1,20,000 का 10% इंटू फोर बाई ट्वेल्व होगा, क्योंकि सिर्फ 4 मंथ्स यूज हो रहा है, तो 12,000 into 4 divided by 12, 4,000 आता है, 4,000 आता है। तो ये सेकंड वाला मशीन का वैल्यू आ गया 4,000, फोर के। और पहला वाला जो मशीन है उसको तो पूरा साल यूज किया हम लोग, we have used it for the entire year. So the first machine which is for 1 lakh rupees, that 1 lakh rupees the depreciation will be charge for the entire year, entire 10% ले लो 12 मंथ्स के लिए, that is coming to 10,000 rupees. 10,000 rupees on the first machine is the depreciation, 4,000 rupees is on the second machine, machine बोल रहे furniture, sorry furniture. So 10,000 on the first furniture, 4,000 on the second furniture, total how much? 14,000 is the depreciation. So in income expenditure account you will write to depreciation, to depreciation 10,000 plus 4,000, total हो गया 14,000, टोटल हो गया सर 14,000। मस्त कंप्लीट।
ये फर्नीचर का डेप्रिसिएशन सर, ये वन लाख ट्वेंटी का क्या करना है? कुछ नहीं करना है, बैलेंस शीट में जाएगा। By salary one lakh rupees, salary दी है वन लाख रुपीज, तो टू सैलरीज वन लाख, लेकिन सर सैलरी में एडजस्टमेंट है इसलिए इनर कॉलम में लिखे, पहले ही देख लिए थे। अच्छा देखिए फर्नीचर का एडजस्टमेंट हो गया, सब्सक्रिप्शन का एडजस्टमेंट हो गया, आउटस्टैंडिंग सैलरी बोल रहा है सिक्स थाउजेंड, तो सर आउटस्टैंडिंग को तो ऐड करते हैं, आउटस्टैंडिंग इन दी एंड को ऐड करते हैं, ये आउटस्टैंडिंग इन द बिगिनिंग है, ये जो आउटस्टैंडिंग सैलरी है ये आउटस्टैंडिंग इन द बिगिनिंग है, इसको ऐड नहीं करना है, इसको लेस करना है, इसको लेस करना है। तो less, less outstanding in beginning six thousand, ninety four thousand आएगा। ठीक है सर, और कुछ है? और तो कुछ नहीं है। फिर यहां पर सेक्रेटरीज का ऑनरेरियम दिया हुआ है फोर थाउजेंड, लिख लो भाई, खर्चा है normal. To secretaries honorarium, honorarium six thousand, six thousand ही था ना, ओह फोर्टी फोर है, नहीं नहीं फोर थाउजेंड, सॉरी सॉरी, चलिए यहां लिख लीजिए फोर थाउजेंड, फोर थाउजेंड। उसके बाद देखिए बुक्स दिया हुआ है। अच्छा सर बुक्स तो नहीं आएगा, बुक्स तो फिक्स्ड एसेट हो गया, बुक्स नहीं आता। और बैलेंस शीट ही दिया कैश का, ये भी बैलेंस शीट में जाता है, ये भी यहां नहीं आता। तो सारा आइटम हम लोगों ने देख लिया, एडजस्टमेंट का भी सारा आइटम कवर हो गया, सारा का सारा item done. Finally we are arriving here. ये है हम लोग का पूरा का पूरा इनकम एक्सपेंडिचर। इतना सा मेहनत के लिए सर इतना ख-, खटा दिया आप। अब कौन सा साइड ज्यादा है सर, निकालना पड़ेगा, डेफिसिट है कि सरप्लस है? मेरे को तो क्रेडिट साइड ज्यादा लग रहा है, इनकम ज्यादा है तो सरप्लस ही लग रहा है। तो सरप्लस कितना आ रहा है, इधर टोटल आ रहा है forty four thousand plus seventy five thousand plus one lakh twenty thousand, this is coming to two lakh thirty nine thousand. इधर भी आ रहा है two lakh thirty nine thousand total. और यहां पे आप लिखेंगे टू बैलेंस नहीं, सॉरी टू सरप्लस, क्योंकि आपका इनकम ज्यादा है, टू सरप्लस, सरप्लस कितना आ रहा है two lakh thirty nine minus fourteen thousand minus ninety four thousand minus four thousand, this is coming to one lakh twenty seven thousand. अपने से कोई मिस्टेक हो रहा है क्या? क्योंकि बुक में आंसर दिया one lakh twenty nine thousand, subscription in arrear बोला है टू थाउजेंड, फर्स्ट अप्रैल ट्वेंटी एटीन को टू थाउजेंड, ठीक है ठीक है ठीक है। इनकम एक्सपेंडिचर सेवेंटी फाइव एकदम करेक्ट है, डोनेशन फोर्टी फोर भी करेक्ट है। अच्छा I think they have included the sale of old sports material, ठीक है भाई ले लो, sale of old sports material ले लो। देखो भाई टेक्निकली ऐसे नहीं आना चाहिए, देखो हम तुमको समझा रहे हैं, यहाँ पर देखो स्पोर्ट्स मटेरियल अकाउंट में जाते हैं हम लोग, पहले ये सारा क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, है कि नहीं पहले का, तो मैं आपको एक तो स्पोर्ट्स मटेरियल अकाउंट दिखाता हूँ, ठीक है। एक तो कॉम्प्लिकेटेड हम ही लोग बनाए थे बैठ के साथ में, एक तो क्वेश्चन में स्पोर्ट्स मटेरियल, स्पोर्ट्स मटेरियल कहाँ गया? ये रहा सर, ये देखिए, ये देखिए आप स्पोर्ट्स मटेरियल, ध्यान से देखो आप, ठीक है। स्पोर्ट्स मटेरियल दिया है, ये क्वेश्चन में लिखा हुआ था sports material sold during the year. देखो भाई हम थोड़ा फैक्ट के हिसाब से बात करता है। क्वेश्चन नंबर 29 जब सॉल्व कर रहे थे तब जो स्पोर्ट्स मटेरियल हम लोग बेचे थे ड्यूरिंग द ईयर, उसका बुक वैल्यू बोला था 50,000, बेचे थे 56 में, 6,000 का प्रॉफिट हुआ। 6,000 का प्रॉफिट को हम लोग ट्रांसफर किए थे इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में, अपना आंसर पूरा मैच किया था, पूरा का पूरा आंसर मैच किया था। देखो यहां पर लिखा है amount to be shown in income expenditure 84,000, झूठ नहीं बोल रहे हम, एकदम सही बोल रहे हैं। क्वेश्चन नंबर आप 29 उठा लो, वहां पर 56,000 नहीं लिया गया था इनकम एक्सपेंडिचर में, इनकम एक्सपेंडिचर में 84 लिया गया था। जब हम लोग मशीन बेचे थे, स्पोर्ट्स मटेरियल बेचे थे, तो हम लोग कंसिडर भी नहीं किए थे, कंसिडर भी नहीं किए थे इसको। लेकिन यहां पर, यहां पर आपको कंसिडर करने बोला जा रहा है, कर लीजिए, ठीक है सर। यही सारी चीजें तो बच्चों के लिए कंफ्यूजन क्रिएट करती है ना, एक चीज से कोई स्टिक ही नहीं करता तो अपने भी इरिटेट हो जाते हैं थोड़ा, क्या करें अब, ठीक है भाई ले लो, और क्या बोले हम, बुक से आंसर मैच कराने के लिए लेना पड़ेगा। तो यहां पर एक आइटम ऐड हो जाएगा, by sale of sports material. आना नहीं चाहिए, आना नहीं चाहिए, ऐसा लिखना चाहिए था जिसका वैल्यू जीरो हो गया उसको 2000 हम लोग ले रहे हैं तो प्रॉफिट मान लेते, लेकिन ऐसे ही बोल दिया sale of old sports material. गलत है, ये लैंग्वेज ही गलत है, थोड़ा और स्पेसिफिक बोलना चाहिए, है ना। ज्यादा बुद्धिमान लोग के लिए प्रॉब्लम हो जाएगा ये क्वेश्चन, है ना, गधा लोग बना लेगा। 1,29,000 आएगा सर, तो ये टोटल आ रहा है 2,41,000 लेजर का, टोटल लेजर का आ रहा है 2,41,000। समझे क्यों नहीं लिए और फिर क्यों ले लिए? क्यों नहीं लिए? क्योंकि पहले किसी क्वेश्चन में लिया नहीं था सेल ऑफ स्पोर्ट्स मटेरियल को यहां पर, अब क्यों ले लिए? ऐसे ही, ऐसे ही मान लिए कि ये स्पोर्ट्स मटेरियल राइट ऑफ हो चुका था, ये स्पोर्ट्स मटेरियल का वैल्यू सर बुक वैल्यू जीरो था, और क्या, लेकिन ये बोलना चाहिए ना, ये बोल रहा है कि बुक वैल्यू जीरो है, तो लिखो ना भाई कि बुक वैल्यू जीरो है, तब ना समझ में आएगा। हमको कैसे पता है प्रॉफिट है लॉस हुआ है, कुछ नहीं लिखा है तो हमको लगा बुक वैल्यू पे बिक गया। ये भी तो बोल सकते हैं ना कि बुक वैल्यू भी 2000 था, 2000 में बिक गया। ये आर्ग्यू करना मुश्किल है यहां पर, लेकिन ठीक है, कुछ नहीं बोला है तो book value zero. Weird, weird, obviously weird, but this is the answer, 1,29,000। This is our answer for question number 41। Question number 41 शुरू करते हैं भाई, क्वेश्चन नंबर 42। चलिए सर, 42, 42 ये रहा। तो यहां पर क्या बोल रहा है, again, uh, we have receipt, receipt and payment account given, और अपने लोग को बनाना है इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट। तो फिर से बैलेंस शीट नहीं बोला है अभी तक, अभी तक बैलेंस शीट तक नहीं पहुंचे हैं। यहां पर सिंपली बोल रहा है इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाने। चलिए ठीक है सर, स्टार्ट कर लेते हैं, देरी नहीं करते। पहले तो सबसे पहले आता है फॉर्मेट, और यहाँ पे सब्सक्रिप्शंस का ज्यादा कुछ तो खास मेरे को एडजस्टमेंट लग नहीं रहा है। सब्सक्रिप्शंस को लेके भी बहुत ज्यादा ऐसा कुछ एडजस्टमेंट्स नहीं लग रहा है। चलिए सर, तो हम लोग डायरेक्टली स्टार्ट कर देते हैं, फटाफट फॉर्मेट बना लेते हैं।
सब्सक्रिप्शन का एडजस्टमेंट मैं क्यों चेक करता हूं, क्योंकि मेरे को फिर सब्सक्रिप्शन का लेजर का फॉर्मेट बनाना पड़ता है, और कोई बात नहीं है। If there is proper subscription को लेके झमेला, तब तो उसका फॉर्मेट भी बनाना पड़ेगा ना, तभी तो अच्छे से हम लोग सॉल्व कर पाएंगे, वरना हमेशा कुछ ना कुछ मिस्टेक होगा। चलिए sir, income and expenditure account. चलिए इससे ज़्यादा डिटेल्ड फॉर्मेट में नहीं जाएंगे, टाइम वेस्ट हो जाएगा बहुत ज़्यादा, आप लोग बनाइए भाई। चलिए तो अब आते एक एक करके सारा आइटम। सिस्टम मैंने क्या बताया कैसे करने का है, सबसे पहले रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट को पकड़ने का है, मतलब सब कुछ टिक करने का है जो जो कंप्लीट होता जाए। जैसे यहाँ पर balance sheet, sorry balance CD दिया हुआ है, बैलेंस बीडी या बैलेंस सीडी, ये दोनों नहीं जाता, ये बैलेंस शीट का आइटम है, तो आपको बैलेंस सीडी बीडी तुरंत हटा देना है, कुछ करना ही नहीं है। ये कैश का बैलेंस है, कैश का बैलेंस है, इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट को कोई लेना देना नहीं है। फिर आता है सब्सक्रिप्शन। सब्सक्रिप्शन मिला है हम लोग को कितना, टोटल तो मिला है सर ये दोनों मिला के, लेकिन 1920 तो लास्ट ईयर को बिलोंग करता है, इस ईयर को कितना बिलोंग करता है, इस ईयर को सिर्फ थ्री लाख फिफ्टी बिलोंग करता है। हम लोग सिर्फ इस ईयर वाला सब्सक्रिप्शन लेंगे, तो इनकम में डालेंगे by subscription, because income expenditure account में इस ईयर का ही रिलेटेड खर्चे जाते हैं, इसी ईयर के रिलेटेड इनकम जाते हैं, तो इस साल से डील करेंगे। तो थ्री लाख फिफ्टी दिया हुआ है, सिक्सटी थाउजेंड को इग्नोर कर देंगे। थ्री लाख फिफ्टी यहाँ पर इनर कॉलम में लिखिए क्योंकि बाद में एडजस्टमेंट है। Three lakh fifty thousand inner column में डाल दिया। हम के लिख रहे हैं, एग्जाम में आप के मत लिखिएगा। फिर आता है डोनेशंस। डोनेशंस कितना दिया हुआ है, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज, तो डोनेशंस भी अपने लिए नॉर्मली इनकम है। So by donations, by donations fifty thousand rupees, ठीक है सर। नेक्स्ट एंट्रेंस फीस आया एट्टी थाउजेंड, तो एंट्रेंस फीस भी डाल देते हैं eighty thousand, by entrance fees eighty thousand complete. तो अपना ये एक साइड पूरा कंप्लीट हो गया। फिर आ जाते हैं हम लोग सारे खर्चों पर, क्या क्या जाएगा ऐसे ही देख लेते हैं। सैलरी वेज जाएगा, ऑफिस एक्सपेंस जाएगा, स्पोर्ट्स इक्विपमेंट नहीं जाएगा, स्पोर्ट्स इक्विपमेंट हो गया आपके लिए एसेट, ठीक है। लेकिन सर, लेकिन सर यहां पर समझिए, स्पोर्ट्स इक्विपमेंट क्या होता है, स्पोर्ट्स इक्विपमेंट एक कंज्यूमेबल होता है, तो अगर कुछ नहीं बोलेगा तो स्पोर्ट्स इक्विपमेंट का यूजेज भी इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में जाना चाहिए, ऐसा हम लोग, ऐसा हम लोग मान सकते हैं। आराम से इसको सोचना है, आराम से, खूब आराम से इसको सोचिए आप, ठीक है, दो चार मिनट लेके सोचिए आप, एकदम आराम से, पूरा ठंडा दिमाग से। स्पोर्ट्स इक्विपमेंट का करना क्या है, स्पोर्ट्स इक्विपमेंट का करना क्या है, स्पोर्ट्स इक्विपमेंट का नेचर क्या है, तो स्पोर्ट्स इक्विपमेंट आएगा कि नहीं आएगा इसको लेके बहुत लोग कंफ्यूज रहता है। एक सीधा लॉजिक हम आप लोग को बताना चाहेंगे। ये देखिए यहां पर स्पोर्ट्स इक्विपमेंट, देखिए स्पोर्ट्स इक्विपमेंट सर दो तरीके से ट्रीट हो सकता है, एक जिसको हम लोग बोलते हैं कंज्यूमेबल और दूसरा एज अ फिक्स्ड एसेट।
तो अभी तक हम लोग इसके पहले जो क्वेश्चंस किए थे, क्वेश्चन नंबर आई थिंक 20 से लेकर 30 का बीच में TS Grewal का, उसमें जब हम लोग कॉस्ट ऑफ कंज्यूमेबल निकाल रहे थे, मेडिसिन भी करे थे, उसमें स्टेशनरी भी करे थे, तब sports equipment as a consumable treat कर रहे थे। मतलब तब स्पोर्ट्स इक्विपमेंट यूज करते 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 खत्म हो गया, तो स्पोर्ट्स इक्विपमेंट को डायरेक्टली इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में डाल के राइट ऑफ करते थे। लेकिन यहाँ पर as a fixed asset treat किया है। सर आपको कैसे पता sir as a fixed asset treat किया हुआ है? How do you know sir? क्योंकि एडजस्टमेंट में यहाँ पर बोला है depreciate, depreciate fixed assets by, sorry, depreciate sports equipment by 25%। अगर स्पोर्ट्स इक्विपमेंट डेप्रिशिएट हो रहा है, डेप्रिशिएट तो खाली फिक्स्ड एसेट होता है, कंज्यूमेबल तो डेप्रिशिएट नहीं होता। कभी देखे हो स्टेशनरी डेप्रिशिएट हो रहा है? नहीं ना, तो फिर कंज्यूमेबल कभी डेप्रिशिएट नहीं होता, लेकिन फिक्स्ड एसेट डेप्रिशिएट होता है। यानी कि यहाँ पर स्पोर्ट्स इक्विपमेंट को सर फिक्स्ड एसेट माना गया, और फिक्स्ड एसेट अगर हम लोग परचेज करते हैं वो इनकम एक्सपेंडिचर में नहीं जाता है, वो सीधा बैलेंस शीट में जाता है। समझ गए? तो यहाँ पर स्पोर्ट्स इक्विपमेंट नहीं आएगा, नहीं आएगा, क्योंकि as a fixed asset treat किया हुआ है। नेक्स्ट देखिए टेलीफोन चार्जेस, ये तो जाएगा, इलेक्ट्रिसिटी चार्ज भी जाएगा, ट्रैवलिंग भी जाएगा, बाकी सारा जाएगा। स्टार्ट कर देते sir. To salaries and wages, salaries and wages, salaries and wages कितना बोला है? वन लाख सिक्सटी लिख दिया मैंने सर, वन लाख सिक्सटी थाउजेंड। और कुछ है? ऑफिस एक्सपेंस है सर, टू ऑफिस एक्सपेंस। आप लोगों को बोरिंग लगे तो फॉरवर्ड, फॉरवर्ड मतलब वो टू एक्स में प्ले कर लो ना स्पीड, तो फटाफट हो जाएगा, नहीं तो फिर गुस्सा होते हो, धीरे धीरे पढ़ा रहे सर, धीरे धीरे। 35,000। उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस आ गया और टेलीफोन चार्जेस आ गया। Telephone charges 24,000, to telephone charges, telephone account भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। टू इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस, इलेक्ट्रिसिटी में कितना अमाउंट है? इलेक्ट्रिसिटी में है 32,000 और ट्रैवलिंग एक्सपेंस में है 65,000। ट्रैवलिंग एक्सपेंस भी डाल देते हैं, टू ट्रैवलिंग एक्सपेंस। और कुछ बच रहा है? बस खत्म। आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन, अब हम लोग आ गए एडिशनल इंफॉर्मेशन में। Outstanding subscription for the year ended 31 March 2021 55,000, 55,000 rupees outstanding है इस साल आना। तो जितना आया है थ्री लाख फिफ्टी इस साल का आया है, और भी कुछ था इस साल का जो नहीं आया है, तो इसलिए हम लोग उसको ऐड कर देंगे। Add outstanding in the end, मतलब एंड में हम लोग देखें कि हम लोग को अभी भी 55,000 रुपीज मिलना चाहिए जो हम लोग को नहीं मिला है। तो this will give us a sum total of four lakh five thousand, four lakh five thousand, सही। Outstanding salaries and wages 40,000, ए बाबा सैलरीज एंड वेजेस में ऐड होगा, ऐड आउटस्टैंडिंग ऐड आउटस्टैंडिंग 40,000। ऐसे इनर कॉलम में करना चाहिए था, अब मैंने कर दिया तो अब वापस क्या लिखे, तो मैंने उसी में ऐड कर दिया। आउटस्टैंडिंग है, देना बाकी है। चलो ये भी एडजस्टमेंट हो गया, सेकंड वाला भी हो गया। थर्ड एडजस्टमेंट क्या है, depreciate sports equipment by 25%। यहां पर बोला है, अब सर कितना, कितना दिन के लिए, क्योंकि स्पोर्ट्स इक्विपमेंट सर कब खरीदें ये भी नहीं बोला है, डेट ऑफ परचेज नहीं दिया हुआ है सर स्पोर्ट्स इक्विपमेंट का। ये देखिए स्पोर्ट्स इक्विपमेंट बस बोल दिया है कि ये ड्यूरिंग द ईयर खरीदे हम लोग, फॉर द ईयर, हम लोग को नहीं पता है कब खरीदे, एग्जैक्ट डेट। लेकिन सर जो परसेंटेज दिया 25%, इसके आगे भी तो नहीं लिखा है per annum. If the date is not given and per annum और पर मंथ इज नॉट गिवन, तो आप फ्लैट 25% ले लोगे, आप 6 मंथ्स के लिए नहीं लोगे। अगर पर एनम दिया होता तो 6 मंथ्स ले लेते, क्यों, डेट मिसिंग है। लेकिन यहां पर ना पर एनम बोला है ना पर मंथ बोला है, बस 25% बोला है और ऊपर में डेट भी नहीं बोला है। जब दोनों इंफॉर्मेशन गायब है तब बड़ा यूनिक केस हो जाता है, तब आप क्या करते हैं, पूरा साल पे ले लेते हैं 25%। तो 25% बोल रहा है, 25% स्पोर्ट्स इक्विपमेंट माने थ्री लाख फोर्टी का, थ्री लाख फोर्टी का 25% कितना हो रहा है, 85,000 रुपीज। तो यहां पे आप लिखिए to depreciation, to depreciation bracket में स्पोर्ट्स मटेरियल या स्पोर्ट्स इक्विपमेंट जो भी, 85,000, 85,000 स्पोर्ट्स इक्विपमेंट है, स्पोर्ट्स इक्विपमेंट है। चलिए हो गया कंप्लीट। अब सर यहां पर क्या आ रहा है, सरप्लस आ रहा है कि डेफिसिट आ रहा है? सरप्लस ही आना चाहिए 4 लाख, यहां तो 5 लाख पार कर रहा है, यहां पे तो 5 लाख टच भी नहीं हो रहा। तो चलिए सर, अ, टोटल यहाँ पे कितना आ रहा है, four lakh five thousand plus fifty thousand plus eighty thousand आ रहा है 5,35,000। और यहाँ पर 5,35,000 माइनस, तो 2 सरप्लस लिख देते हैं इधर में, minus one lakh sixty minus forty thousand minus thirty five thousand minus twenty four thousand minus thirty two thousand minus sixty five thousand minus eighty five thousand, it is coming to 94,000। हम लोग का सरप्लस का अमाउंट कितना आ रहा है, 94,000। Surplus is coming to 94,000 rupees sir. तो 94,000 है आंसर, TS Grewal के हिसाब से भी 94,000 रुपीज ही आंसर है। Excess of income over expenditure, check कर लो भाई, होपफुली करेक्ट। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 43 के साथ। Show these items in income and expenditure and balance sheet. तो हम लोग को एक्सट्रैक्ट बनाना है, आई गेस एक्सट्रैक्ट बनाना है, बैलेंस शीट बनाना है और स्पोर्ट्स फंड ये सब उल्टा सीधा चीज दिया हुआ है।
एक्सट्रैक्ट ही है, सारा आइटम तो दिया नहीं हुआ है, सरप्लस डेफिसिट तो निकाल नहीं सकते इतना में, लेकिन ठीक है हम लोग स्टार्ट कर देते हैं। ठीक है, हम लोग स्टार्ट कर देते हैं। चलिए सर, और, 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 और यहाँ पर कुछ बोला नहीं है, और चलिए ठीक है स्टार्ट करते हैं। एडजस्टमेंट बोल के तो कुछ भी नहीं है, बस नॉर्मल क्वेश्चन है। एडजस्टमेंट बोल के तो कुछ भी नहीं है, नॉर्मल क्वेश्चन है। चलिए लेट्स स्टार्ट। तो बस एक ही साल का बनाना है, दो साल का बैलेंस शीट नहीं बनाना है, एक ही साल, एक ही साल का इनकम एक्सपेंडिचर, एक ही साल का बैलेंस शीट। चलिए सर, तो एक साल का इनकम एक्सपेंडिचर बना लेते हैं, इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट, और एक साल का बैलेंस शीट। बैलेंस शीट में थोड़ा सा एरिया जाएगा, I am guessing, इतना बैलेंस शीट में होगा नहीं एरिया में। एक सेकंड रुकिए भाई, बैलेंस शीट का दूसरा पेज में ही करना पड़ेगा ट्रीटमेंट। चलिए sir, balance sheet as at 31/3/2021, 21 ही बनाना है ना, हाँ, तो ये भी हो गया 31/3/21, दोनों हम लोग बना रहे 31/3/21 के लिए। स्टार्ट करते हैं। Sports fund opening, opening sports fund बोल रहा है 3,50,000, बैलेंस शीट में जाएगा तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं, थोड़ा जगह छोड़ देते हैं कैपिटल फंड के लिए, यहाँ से लिखते हैं स्पोर्ट्स फंड। ओपनिंग कितना दिया हुआ है, ओपनिंग दिया हुआ है 3,50,000, ओपनिंग बैलेंस 3,50,000 है स्पोर्ट्स फंड का। उसके बाद <coughs> सॉरी सर्दी लग गया है, जैकेट पहन लेंगे। Sports fund investments, sports fund investment कितना आ रहा है, 3,50,000, तो हमने इन्वेस्ट करके रखा है। तो सर एसेट साइड में स्पोर्ट्स फंड इन्वेस्टमेंट्स 3,50,000। उसके बाद interest on sports fund investment 40,000, interest on sports fund investment 40,000। तो मैंने क्या बोला था, अगर कोई फंड का पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है और वो फंड एग्जिस्ट करता है तो उसका इंटरेस्ट उसी फंड में ऐड करेंगे। तो यहाँ पे आप ऐड करेंगे इंटरेस्ट, इंटरेस्ट जितना भी इंटरेस्ट आया, इंटरेस्ट आया 40,000, तो ये इंटरेस्ट को हम लोग 3,50,000 में ऐड करेंगे 40,000, टोटल अमाउंट आ रहा है 3,90,000। ठीक है सर। अच्छा, उसके बाद देखिए आप डोनेशन, अच्छा अभी खत्म नहीं हुआ था, I am so sorry, अभी तक खत्म नहीं हुआ है। तो डोनेशन फॉर स्पोर्ट्स फंड बोल रहा है 1,50,000, मैंने बेमतलब टोटल कर दिया। अभी तो और डोनेशन मिला है, एक सेकेंड, तो स्पोर्ट्स फंड के लिए और डोनेशन आया, तो ऐड करेंगे डोनेशन, ऐड करेंगे डोनेशंस 1,50,000, और डोनेशन मिला है, चलो बहुत अच्छा बात है। और कुछ है, स्पोर्ट्स प्राइज, स्पोर्ट्स प्राइज हमने बांटा है कितना, 1 लाख रुपीज।
स्पोर्ट्स प्राइज बांटा है वन लाख रुपीज, तो फंड में से माइनस कर दो, less prize expense one lakh, minus होगा, माइनस ब्रैकेट में डालने का, ठीक है। और कुछ है? Expenses on sports events, expenses on sports event है सर फोर्टी थाउजेंड, ये भी आएगा माइनस में, लेस फोर्टी थाउजेंड स्पोर्ट्स इवेंट्स का खर्चा। अरे स्पोर्ट्स का अगर फंड है तो सब उसी में से माइनस करेंगे ना, और पैसा का कमी तो है नहीं, तो आराम से फंड से माइनस कर रहे हैं। फिर दिया हुआ एक तो जनरल फंड, इन जनरल कोई एक फंड बस बना हुआ है, तो जनरल फंड एक तो बना हुआ है एट लाख रुपीस, जनरल फंड बस बोला हुआ है एट लाख रुपीस, ठीक है sir. General fund, general fund देखिए स्पेसिफिक फंड तो है नहीं, जनरल फंड मतलब एक जनरल रिजर्व टाइप का है, स्पेसिफिक फंड तो नहीं है, वो किसी भी पर्पस के लिए यूज कर सकते हैं, है कि नहीं। जनरल फंड बड़ा रेयर है ये फंड दिखना, लेकिन दिखता है। इन्वेस्टमेंट बस बोल दिया एट लाख, बस खाली इन्वेस्टमेंट, ऐसी कोई भी इन्वेस्टमेंट, कोई फंड का इन्वेस्टमेंट नहीं है, नॉर्मल इन्वेस्टमेंट एट लाख, तो एसेट में जाएगा नॉर्मल कोई भी इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट्स आ गया एट लाख, कंप्लीट। उसके बाद क्या है सर? उसके बाद है interest on general fund investment. ओहो, तो जनरल फंड इन्वेस्टमेंट भी किया हुआ है अलग से एट्टी थाउजेंड का। तो जनरल फंड का इन्वेस्टमेंट का अमाउंट नहीं बोला है हम लोग को, यही इन्वेस्टमेंट शायद, शायद यही इन्वेस्टमेंट जनरल फंड इन्वेस्टमेंट है, इसलिए इसके आगे जनरल फंड नहीं लिखा, क्योंकि कोई भी पर्पस के लिए इसको यूज कर सकते हैं। तो इंटरेस्ट मिला है इस पे, तो सर आप ही तो बोले हो इंटरेस्ट है, तो सर उस फंड में ऐड कर दीजिए। अगर इंटरेस्ट होगा, जैसे स्पोर्ट्स फंड इन्वेस्टमेंट का इंटरेस्ट को हम लोग यहां पर ऐड किए, जनरल फंड का इन्वेस्टमेंट का एट्टी थाउजेंड भी तो जनरल फंड में ऐड होगा, नहीं होगा, नहीं होगा। जनरल फंड का पैसा आप किसी भी चीज के लिए यूज कर सकते हो, it is not a specific reserve, it is not a it is not a specific fund और अ स्पेसिफिक रिजर्व। इसलिए सर इट जरूरी नहीं है उसका एट्टी थाउजेंड उसी फंड में डालना। आप वो एट्टी थाउजेंड इनकम ट्रीट करोगे तो इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में इनकम साइड पे चला जाएगा बाय इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट या जनरल फंड इन्वेस्टमेंट एट्टी थाउजेंड, इसको हम लोग एज इनकम ट्रीट करेंगे। और कुछ है नहीं बोला हुआ है। अब चलिए सर फटाफट इसको बैलेंस कर लेते हैं। बैलेंस क्या करना है, बैलेंस तो होगा ही नहीं, सब तो आंसर मिल गया है, बस इसको आप हम लोग थोड़ा सा देख सकते हैं, इसका टोटल निकाल लेते हैं। तो फाइव लाख, अ, हो गया यहाँ पे, थ्री लाख फिफ्टी और one lakh fifty, five lakh forty आ गया बीच में। तो फाइव लाख फोर्टी में से आप वन लाख फोर्टी अगर माइनस कर लोगे आपके पास बचेगा फोर लाख रुपीज। तो स्पोर्ट्स फंड का बैलेंस तो आ रहा है फोर लाख रुपीज, स्पोर्ट्स फंड का बैलेंस तो आ रहा है फोर लाख रुपीज। देख लेते हैं सर एक बार, स्पोर्ट्स फंड का बैलेंस यहाँ पर हम लोग को दिया हुआ है फोर लाख रुपीज, तो यही है करेक्ट आंसर।
सही है। और एक चीज यहाँ पर दिया हुआ है, हिंट दिया हुआ था, हिंट अगर क्वेश्चन में दिया है तो आप उसको यूज कर सकते हो। Hint is a part of the question, it is not a part of the answer. देख लेते, हिंट ऐसे देता कहाँ है एग्जाम में, इतना अच्छा नसीब हुआ है कभी। Interest on general fund investment will be shown in the income side of income and expenditure account, दिखा दिया हमने। और जनरल फंड बोल रहा है कि लायबिलिटी साइड, दिखा दिया। और जनरल फंड इन्वेस्टमेंट बोल रहा है एसेट साइड, दिखा दिया। सब तो कंप्लीट है, इनकम हो गया, बैलेंस शीट हो गया, जो बनाना था बना दिया। Sports fund investment asset side में चला गया, normal investment 8 lakh rupees asset में चला गया। सही है। जो लल्ला लोग ये भी भूल जाते हैं लायबिलिटी किधर होता है, एसेट किधर होता है, क्या ही बोले हम उसको। ठीक है, चलिए सर आगे बढ़ते हैं टुवर्ड्स क्वेश्चन नंबर 44। बाप रे बाप, not bad. तो एडजस्टमेंट तो यहाँ पर कुछ नहीं दिख रहा है मेरे को, क्योंकि सम के नीचे कोई एडजस्टमेंट नहीं है, लेकिन क्वेश्चन थोड़ा बड़ा है तो डरने का तो कोई बात नहीं है। जो आइटम आएगा आएगा, और कम ही आइटम आते हैं, ऐसा तो नहीं होता इससे ज्यादा आइटम्स हो जाएँगे, इसमें तो ऐसे ही 20-30% कम हो जाएँगे आइटम, क्योंकि बैलेंस शीट में भी जाता है बहुत सारा आइटम। ठीक है, स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 44। चलिए भाई, पहले तो फॉर्मेट बना लेते हैं इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट का, फॉर्मेट बना लेते हैं और फिर क्लैरिटी मिल जाएगा अपने आप। चलिए सर, फॉर्मेट, फॉर्मेट तो ऑलमोस्ट रेडी है, काफ़ी सारा आइटम है। अरे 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 अरे, हमेशा का है ये जी, सॉरी सॉरी, फोन बज गया था, सॉरी। साइलेंट कर देते हैं, नहीं साइलेंट पे ही था। अजीब अजीब चीज़ आ गया नहीं मार्केट में, अच्छा भी है और ख़राब भी है। सोचिए फ़ोन बजता है, मेरा कंप्यूटर भी बजता है। चलिए इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, यहाँ पे आ गया अपना एक्सपेंडिचर, यहाँ पे आ गया इनकम, इधर आ गया रुपीज़ और रुपीज़, इधर आ गया डेबिट क्रेडिट। फॉर्मेट रेडी। चलिए सर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो समझ लीजिए बैलेंस बीडी और सीडी कभी नहीं आएगा, तो बैलेंस बीडी को हटाइए और बैलेंस सीडी को हटाइए। This is not going to come in income expenditure account, they belong to balance sheet. Entrance fees last year का बताया, इस ईयर का बताया, हम लोग कब का बना रहे हैं? 31 मार्च 2021 का। तो sir this is not relevant to us, only this is relevant to us, तो खाली इसी को सेलेक्ट करेंगे हम लोग, entrance fees for this year. चलिए सर, तो इनकम में लिखिए by entrance fees, by entrance fees, खाली इस ईयर वाला, इस ईयर वाला आ रहा है 50,000, 50,000 कंप्लीट। उसके बाद देखिए, उसके बाद देखिए सर सब्सक्रिप्शन आ रहा है, सब्सक्रिप्शन लास्ट ईयर का दिया हुआ है, लास्ट ईयर का दिया हुआ है सर, लास्ट ईयर का नहीं लेंगे। आने वाला ईयर का भी हम क्या करें, नहीं लेंगे। इस ईयर का, इस ईयर का बोल दिया है 90,000, बट ये सिर्फ 90% है, 100% नहीं मिला है, तो आउटस्टैंडिंग है कुछ 10% आउटस्टैंडिंग है। अगर 90,000 90% है तो पूरा अमाउंट कितना होगा, 1 लाख।
90,000 अगर 90% तो 100% कितना होगा? 1 लाख। Simple unitary method. तो चलिए सर अब यहां पर लिखिए आप बाय सब्सक्रिप्शन, लिखना कैसे है मैं सिखा दे रहा हूं। बाय सब्सक्रिप्शन, पहला तो बात आप इसी ईयर का लेंगे, तो आप इनर कॉलम में लिखेंगे 90,000 plus outstanding in the end 10,000 अभी भी बाकी है, टोटल हो गया सर 1 लाख, टोटल हो गया सर 1 लाख। आ गया मजा। Next life membership fees, sir life membership fees income नहीं है हम लोग के लिए, ये जाता है कैपिटल फंड में, इसको नहीं लेंगे, बैलेंस शीट का आइटम। डोनेशंस लेंगे सर, डोनेशन जनरल डोनेशन है 1,20,000, तो यहां पे लिख लीजिए by donation, by donations 1,20,000, ये हम लोग ले लेंगे जनरल डोनेशन। इसके बाद देखिए डोनेशन फॉर टूर्नामेंट बोला है, ये नहीं लेंगे, ये नहीं लेंगे, ये स्पेसिफिक हो गया, ये स्पेसिफिक फंड क्रिएट कर रहा है। Donations for tournament, tournament fund में जाएगा, ये यहां नहीं लेंगे हम लोग, ठीक है। यहां पर ये आइटम नहीं लेते हैं, इसको हटाइए। उसके बाद देखिए subscriptions for governors party, subscription for governor party, ये भी स्पेसिफिक फंड है, 15,000 रुपया, ये भी नहीं आएगा। Interest on 8% fix deposit, ये आएगा, फिक्स डिपॉजिट किए थे उस पर इंटरेस्ट आया तो इंटरेस्ट आएगा, इंटरेस्ट इनकम है अपने लिए 2400। By interest on FD, by interest on FD कितना आ रहा है 2400। उसके बाद देखते हैं सेल ऑफ ओल्ड न्यूज़पेपर, ये आएगा सर 300, न्यूज़पेपर बेचे by sale of newspaper, by sale of newspaper कितना 300 लिख लिया। Next sale of old sports material, पुराना स्पोर्ट्स मटेरियल बेचे हैं, 500 में बेचे हैं, 1200 का बुक वैल्यू था, तो सेल वैल्यू कभी नहीं आता है, प्रॉफिट या लॉस आता है, प्रॉफिट या लॉस आता है, तो 1200 माइनस 500, 700, क्या हुआ है सर, 700 का लॉस हुआ है, तो यहां पर लिखिए टू स्पोर्ट्स मटेरियल एक्सपेंस में, एक्सपेंस साइड में है तो loss, to sports material account bracket में लिख लीजिए लॉस ऑन सेल, 1200 माइनस 500 हो गया अपने पास 700। लॉकर का रेंट, लॉकर का रेंट आया 6800, लेकिन उसमें 1920 का 600 है, तो उसको हटा दो, लास्ट ईयर वाला हटा दो, तो 6800 माइनस 600 हो गया 6200, 6200 है हम लोग का एक्चुअल में लॉकर रेंट, तो बाय लॉकर्स रेंट 6200 हो गया भाई, एकदम सही। उसके बाद क्या है सर, उसके बाद एक्सपेंस है रेंट। अब रेंट दिया हुआ है 60,000, लेकिन 60,000 में 15,000 लास्ट ईयर का घुसा हुआ है, तो लास्ट ईयर को गोली मारो, खाली इस ईयर का लेंगे, तो इस ईयर को कितना बिलोंग करता है, इस ईयर को कितना बिलोंग करता है, 60,000 माइनस 15, 45,000, तो आप लिखेंगे to rent 45,000, to rent 45,000। आप ऐसा भी लिख सकते हैं to rent 60,000 minus previous year 15,000 हो सकता है। इंश्योरेंस प्रीमियम 15,000 बोल रहा है एडवांस, 60,000 में वापस 15 निकाल दीजिए, वो नेक्स्ट ईयर को बिलोंग करता है। हम लोग तो 2021 में 21-22 का 15,000 है, उसको हटा दीजिए। तो टू इंश्योरेंस प्रीमियम वो एडवांस हो गया ना, एडवांस माइनस होता है 45,000, फिर से 60,000 माइनस 15 वो एडवांस था। स्पोर्ट्स इक्विपमेंट खरीदे हैं, स्पोर्ट्स इक्विपमेंट अपने लिए फिक्स्ड एसेट होता है, लास्ट क्वेश्चन में डिस्कस हुआ था, 50,000, ये नहीं आएगा, ये नहीं आएगा, इस पर डेप्रिसिएशन चार्ज होता है। स्पोर्ट्स इक्विपमेंट और स्पोर्ट्स मटेरियल दो अलग-अलग चीज है। स्पोर्ट्स मटेरियल बोल दिया यहाँ पे, स्पोर्ट्स मटेरियल कंज्यूमेबल बन गया, स्पोर्ट्स मटेरियल फिक्स्ड एसेट बन गया। नेक्स्ट फर्नीचर, फर्नीचर परचेज कब किए? 31 मार्च को। कुछ करना है फर्नीचर का? कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं करना है। डेप्रिसिएशन बोला है यहाँ पे कहीं पे, कोई एडजस्टमेंट बोला है? नहीं बोला है, तो छोड़ दो, कुछ करना ही नहीं है, ये तो बैलेंस शीट में जाएगा। 8% फिक्स डिपॉजिट, अब यहां पर आपको थोड़ा सा झमेला होगा। ये जो 8% फिक्स डिपॉजिट है 1,20,000 का, हम लोग कब किए हैं? 1 अक्टूबर को, तो उस पर इंटरेस्ट कितना मिलना चाहिए? फिक्स डिपॉजिट नहीं आएगा, फिक्स डिपॉजिट नहीं आएगा यहां पर, इंटरेस्ट का बात करते हैं। 8% फिक्स डिपॉजिट किए हैं तो 1,20,000 पे अगर 1 अक्टूबर को किए तो 6 मंथ्स होता है, अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च, 6 मंथ्स हुआ। तो 6 मंथ्स के हिसाब से मेरे को कितना इंटरेस्ट मिलना चाहिए? Into 8% into six by twelve, four thousand eight hundred आ रहा है। ये जो इंटरेस्ट है it is coming to 4,800 है ना, लेकिन मेरे को यहां पर इंटरेस्ट कितना मिला है? 2,400। Based on my fixed deposit investment मेरे को इंटरेस्ट मिलना चाहिए 4,800 6 मंथ्स के हिसाब से, लेकिन मेरे को मिला है 2,400। 2,400 मेरे को और मिलना चाहिए, आउटस्टैंडिंग है, तो इंटरेस्ट ऑन फिक्स्ड डिपॉजिट वाला पोर्शन में चले जाइए, इसको इनर कॉलम में ले आते हैं। 2400 प्लस एक्रूड, आउटस्टैंडिंग नहीं बोलेंगे, एक्रूड, जब कमाई होता है ना उसका आउटस्टैंडिंग को एक्रूड बोलते हैं। एक्रूड और मिलना चाहिए 2400, टोटल होगा 4800। टोटल इंटरेस्ट कितना बन रहा है? 4800। मिला कितना है? 2400, और कितना मिलेगा? 2400। चलिए इसी, इसी काम के लिए दिया हुआ था। फिर आता है टूर्नामेंट एक्सपेंस। टूर्नामेंट एक्सपेंस दिया और यहाँ पे डोनेशन दिया था ना टूर्नामेंट का, ये देखिए यहां दिया डोनेशंस फॉर टूर्नामेंट 50,000 और टूर्नामेंट का खर्चा कितना हुआ है यहां पर? 10,000। लेकिन सर पूरा सम में टूर्नामेंट फंड नहीं बोला है, फंड नहीं बोला है, टूर्नामेंट का फंड नहीं दिया हुआ है, लेकिन इनकम और एक्सपेंडिचर दिया हुआ है। डोनेशन आया 50 का और खर्चा हो गया 10, तो प्रॉफिट कितना का हुआ? प्रॉफिट हुआ 40,000 का। टूर्नामेंट के लिए डोनेशन आया 50,000, टूर्नामेंट में खर्चा हो गया 10,000, तो बचा कितना है? 40,000। तो यहां पे आप लिखेंगे इनकम साइड में प्रॉफिट हुआ ना, लिखिए बाय प्रॉफिट ऑन टूर्नामेंट।
Forty thousand, forty thousand. Fund नहीं दिया है, अगर यहाँ टूर्नामेंट फंड का कोई नामो निशान नहीं है, नहीं तो बैलेंस शीट में ही जाता है ये। नेक्स्ट बुक्स, बुक्स तो नहीं आता है, फिक्स्ड एसेट है। न्यूज़पेपर आता है, न्यूज़पेपर आ रहा है वन थाउजेंड, तो यहाँ पर हम लोग लिख लेते हैं to newspaper, to newspaper account one thousand. Printing and stationery बिल्कुल आएगा nineteen thousand, to printing and stationery nineteen thousand. Balance sheet ही तो नहीं आएगा। कंप्लीट। चलिए let's have a look, let's have a look पूरा का पूरा क्वेश्चन में। क्वेश्चन सॉल्व करते करते नजरिया बदल जाता है सर। क्वेश्चन सॉल्व करते करते आप देखेंगे नजरिया बदलने लगता है। जब और भी आइटम्स आ जाता है तो हम लोग देखते हैं कि हम लोग जिस तरीके से सबको परसीव कर रहे थे वो चेंज हो गया। Thousand two hundred plus forty thousand total आ रहा है इधर three two one three zero zero, three two one three zero zero minus seven hundred minus forty five thousand minus forty five thousand minus one thousand minus nineteen thousand, क्या पता two one zero six zero zero. ये आ रहा है मेरा आंसर। बुक में क्या दिया हुआ है देखो भाई, बुक में कुछ और ही दिया हुआ है। बुक में दिया हुआ है one lakh seventy thousand six hundred. सीधा बात है, टूर्नामेंट उन्होंने फंड पे लिया है, प्रॉफिट और tournament they have not considered. तो अपना मिस्टेक का हुआ यहाँ पर, टूर्नामेंट फंड और सॉरी टूर्नामेंट फंड को लेकर अपना प्रॉब्लम हुआ। यहां पर बोला डोनेशन फॉर टूर्नामेंट। देखो आप लोग के सामने ही मेरा भी कंफ्यूजन क्रिएट होता है, मेरा ही कंफ्यूजन क्लियर भी होता है, साथ साथ में करते हैं ना। तो डोनेशन फॉर टूर्नामेंट आएगा कि नहीं आएगा, नेट रिजल्ट हम लोग को ग्रेवाल जी बोलना चाहते हैं, अगर आपको टूर्नामेंट का डोनेशन बोल दिया, स्पेसिफिक डोनेशन बोल दिया है, तो वो नहीं आएगा, तो उसको हम लोग नहीं लेंगे इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में, उसको बैलेंस शीट में ही डाल देंगे। हालांकि मेरे को दिख रहा है यहाँ पे कि मेरा प्रॉफिट हुआ है, फिर भी हम कुछ नहीं करेंगे, हम कुछ नहीं करेंगे, ठीक है। डोनेशन है तो स्पेसिफिक काम के लिए छोड़ देंगे। और एक लॉजिक है, अब हमको याद आ रहा है, और एक लॉजिक है जो आप लोग यहां पर यूज करोगे, क्यों नहीं आएगा, और एक अच्छा रीजन देने का ट्राई कर रहा हूं, इसलिए नहीं कि मेरे से गलती हुआ है, बात को समझो। फिफ्टी थाउजेंड रुपीज मेरे पास डोनेशन आया, टेन थाउजेंड डोनेशन यूज हो गया टूर्नामेंट का खर्चा में, फोर्टी थाउजेंड जो बचा है उसको क्या हम लोग अब अपना बिजनेस में नॉर्मली यूज कर सकते हैं? आंसर है नहीं। उसको आप नेक्स्ट ईयर फिर जब टूर्नामेंट होगा उस फोर्टी थाउजेंड को यूज करोगे, तो वो फोर्टी थाउजेंड तो एक तरीके से साइड ही हो गया ना, वो उस टूर्नामेंट पर्पस के लिए, तो वो फंड ही बनेगा। तो ये प्रॉफिट नहीं आएगा सर, ये प्रॉफिट को हटा देना होगा। This item will not appear here, this item will not appear here and hence this total will change. Forty thousand कम हो जाएगा, three two one three double zero में से 40,000 गायब हो जाएगा। So this will come to two eight, sorry sorry sorry, two eight one three double zero, दोनों साइड का टोटल 281300 हो गया मस्त। तो हम लोग का surplus will reduce by 40,000, 210600 minus 40,000, and देखिए हम लोग का आंसर मैच कर रहा है 170600। तो देखिए वही डाउट जो आपको सम बनाते टाइम आता है, वही डाउट हमें भी आता है, वो डाउट मुझे भी आया, वही डाउट मेरा भी गलत हुआ और वहीं पर मेरा भी आंसर रॉन्ग हुआ। लेकिन इसे सीखने को क्या मिला? इससे सीखने को यह मिला कि हम लोग को नेक्स्ट टाइम अगर टूर्नामेंट फंड मिलेगा तो फिर हम लोग उसको आराम से ट्रीट करेंगे। देखो शुरू से टूर्नामेंट को इग्नोर ही मार रहा था, जब when I was solving this ये साइड में था, हम पहले ही बोला कि ये तो जाएगा फंड में, छोड़ दो, कैंसिल भी किया था। फिर ये जब देखा मैंने तब मैंने इसको कैंसिल नहीं किया, मैंने बोला इसको भी कंसिडर कर लेते हैं अभी। फिर मैंने रियलाइज किया नहीं, कंसिडर करना ही नहीं चाहिए था। यही सारा ऐसे ही तो स्टूडेंट भी सोचता है एग्जाम में, ऐसे ही अपने भी सोचते हैं कभी-कभी। समझ में आ रहा है? चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। अब देखो हम लोग क्वेश्चन नंबर अभी किसमें आ गए हैं, हम लोग अभी क्वेश्चन नंबर जस्ट 44 कंप्लीट किए हैं। अब 45 में जाएँगे और क्लैरिटी मिलेगा और ज्यादा रेडी होके हम लोग एंटर करेंगे सबको। लेकिन हर जगह हर एक सब में ऐसा कोई ना कोई इन्वेस्टमेंट होगा, ऐसा कोई ना कोई एडजस्टमेंट होगा जो आपका दिमाग खराब करेगा, कुछ नहीं कर सकते। चलिए क्वेश्चन नंबर 45 स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 45 में बोला है प्रिपेयर इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट, ठीक है, किसका? Youth Club का बनाना है एज ऑन 31 मार्च 2018, ठीक है। रिसीट पेमेंट अकाउंट बोल दिया है और हम लोग को एडिशनल इंफॉर्मेशन मिला है, सब्सक्रिप्शन को लेके मिला है, स्पोर्ट्स मटेरियल को लेके मिला है और सर डेप्रीसिएशन ऑफ फर्नीचर को लेके मिला है। पहले ही देख लिया एडजस्टमेंट किस किस चीज का है। अब सम बनाना शुरू करते हैं सर। तो यहां पर हम लोग स्टार्ट करते हैं सबसे पहले तो इनकम एक्सपेंडिचर का फॉर्मेट के साथ। देखिए हम लोग जो छोटा-छोटा सम सॉल्व किए हैं ना, उसका यही लॉजिक है, उसको यहां पर यूज करना है। स्पोर्ट्स मटेरियल बोलिए, चाहे आप Subscriptions Account बोलिए, वो सब चीजों को अभी हम लोग को यहाँ पे यूज करना है। अगर यूज नहीं करेंगे तो क्यों पढ़े आप इतना छोटा-छोटा टॉपिक। तो ये आ गया इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट और यहाँ पर आ गया अपने पास एक्सपेंडिचर और यहाँ पे आ गया अपने पास इनकम और यहाँ पे आ गया अमाउंट। कंप्लीट। चलिए सर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो कैश का बीडी और सीडी हटा दो, ये तो बैलेंस शीट में जाता है, उड़ा दिए, ठीक है। स्टार्ट करते हैं सब्सक्रिप्शन के साथ। तो सब्सक्रिप्शन 16-17 का दिया हुआ है, इससे मेरे को क्या मतलब, नहीं लेंगे। 18-19 का दिया, मेरे को क्या मतलब, नहीं लेंगे। 17-18 से मेरे को मतलब है 60,000 हम लोग ले लेंगे, सही है। तो मैं यहां लिख देता हूं बाय सब्सक्रिप्शन, आते हैं एडजस्टमेंट पर भी आते हैं। बाय सब्सक्रिप्शन कितना अमाउंट दिया है सर, 60,000, 60 के मैंने इनर कॉलम में लिखा, मेरे को पता है एडजस्टमेंट है, ठीक है। डोनेशन बोला है बिलियर्ड्स टेबल के लिए, स्पेसिफिक डोनेशन हो गया। लास्ट सम से हम लोग क्या सीखे भैया, जब डोनेशन स्पेसिफिक मिले उसको बैलेंस शीट में डाल दो, उसको मत कंसिडर करो। हमने यहां कंसिडर नहीं किया। बिलियर्ड्स टेबल 90,000 गया, बैलेंस शीट में जाएगा, यहां नहीं आएगा। एंट्रेंस फीस आएगा सर 1100 रुपीज, थोड़ा जगह छोड़ के। बाय एंट्रेंस फीस By entrance fees 1100 आ गया सर। उसके बाद सेल ऑफ ओल्ड मैगजीन आएगा सर, ये सब चीज का कोई वैल्यू नहीं होता तो पूरा प्रॉफिट है। तो sale of old magazine 450, by sale of magazine 450, ठीक है सर। उसके बाद देखिए सैलरी दिया हुआ है 31,500, सैलरी दिया हुआ है 31,500, तो यहाँ पे लिख लेते हैं टू सैलरी 31,500 कंप्लीट। उसके बाद पोस्टेज दिया, रेंट दिया, दोनों आएगा। Postage 1250, rent 9000, postage rent complete. उसके बाद देखिए printing and stationery 14,000, to printing and stationery 14,000। उसके बाद स्पोर्ट्स मटेरियल 11,500। अब स्पोर्ट्स मटेरियल को लेके कोई एडजस्टमेंट बोला है यहाँ पे? हाँ बोला है। तो स्पोर्ट्स मटेरियल अभी हम लोग एक सेकंड के लिए होल्ड कर रहे हैं, स्पोर्ट्स मटेरियल होल्ड कर रहे हैं। देखो जहाँ मेरे को डाउट होता है ना वहाँ पर हम एडजस्टमेंट चेक करता है। स्पोर्ट्स मटेरियल आसान चीज नहीं है, थोड़ा होल्ड करना होगा इसको, थोड़ा होल्ड करिए स्पोर्ट्स मटेरियल का थॉट को, इसको हम बाद में करते हैं। मिसलेनियस एक्सपेंसेस ले लीजिए 3100, टू मिसलेनियस एक्सपेंसेस 3100, ये सब में कोई झमेला नहीं है, इजी इजी है। उसके बाद फर्नीचर बोला है परचेज किए फर्स्ट अक्टूबर को, फिर से होल्ड करिए, उस पर डेप्रिसिएशन है। और 10% इन्वेस्टमेंट बोला, इन्वेस्टमेंट तो सर बैलेंस शीट में जाता है, लेकिन सर उसका जो इंटरेस्ट है वो तो मिलना चाहिए ना मेरे को, इन्वेस्टमेंट पर जो इंटरेस्ट है वो तो मिलना चाहिए। देखिए मेरे को कोई इंटरेस्ट नहीं मिला है अभी तक, ये तो गलत बात है, मेरे को इंटरेस्ट चाहिए, मैंने इन्वेस्ट किया, मेरा 10% दो मेरे को थर्टी फर्स्ट मार्च को। तो फर्स्ट अक्टूबर 2017 को इन्वेस्टमेंट हुआ है, तो मेरा इंटरेस्ट कितना निकल रहा है, मेरा इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट कितना निकल रहा है, 10% ऑफ 70,000 into, sorry, of 70,000 into 70,000 into October से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च, 6 मंथ्स होता है, सिक्स बाई ट्वेल्व कितना निकल रहा है, into six by twelve into ten percent, three thousand five hundred. ये है सर मेरा इंटरेस्ट का अमाउंट 3500। तो ये इंटरेस्ट आना चाहिए ना मेरा इनकम में, तो यहाँ पे लिखिए by interest on investment 3500, गायब है, ये मिसिंग था, अभी अभी जस्ट क्रिएट किए। तो सारा तो एडजस्टमेंट हो गया, बस फर्नीचर अभी बाकी है, स्पोर्ट्स मटेरियल बाकी है और सब्सक्रिप्शन भी बाकी है। स्टार्ट करते हैं एक एक करके। सबसे पहले एडिशनल इंफॉर्मेशन सब्सक्रिप्शन का देखिए, आउटस्टैंडिंग बोल रहा है sixteen, 16,200, 16,200 ऐड कर दीजिए, ऐड कर दीजिए आउटस्टैंडिंग इन दी एंड अब यहां पर देखिए subscription outstanding as at thirty first March बोला है, for the year thirty first March नहीं बोला है। तो थर्टी फर्स्ट मार्च को मेरा सब मिला के 16,200 अभी भी आना बाकी है, लेकिन लास्ट ईयर का मेरे को यह जानना है कि मेरा इस साल का सब्सक्रिप्शन कितना है, इस साल का सब्सक्रिप्शन मेरे को जानना है। इसमें तो पूरा हिस्ट्री है और ये हिस्ट्री में ये भी बोल रहा है सेकंड पॉइंट में कि 1200 रुपीज 16-17 का अभी भी बाकी है। इसका मतलब ये जो 16,200 का फिगर है, the figure this 16,200 that has been provided to us in this, within this 16,200, 1,200 rupees भी घुसा हुआ है जो लास्ट ईयर को बिलोंग करता है, इस ईयर को नहीं। तो इस ईयर का आउटस्टैंडिंग कितना है? 16,200 माइनस 1200 अगर करोगे तो आपको आएगा 15,000, और ये 15,000 अभी भी इस साल का आना बाकी है। इस साल से हम लोग को डील करना है इनकम एक्सपेंडिचर में। तो यहां से जो आउटस्टैंडिंग इन दी एंड है ये आप सिर्फ 15,000 ऐड करेंगे, टोटल आएगा 75। लास्ट ईयर क्या हुआ कोई मतलब नहीं है, आने वाला ईयर क्या होगा कोई मतलब नहीं। इनकम एक्सपेंडिचर में सिर्फ इस साल से रिलेशन में जा रहा है। तो इस साल का मेरे को कितना मिला है? 60,000। Already I have received for subscription 60,000 rupees, done. But apart from that और कितना मिलना चाहिए था, तो यहां पे बोल दिया 16,200। नहीं, 16,200 बोल रहा है सब मिला के आउटस्टैंडिंग है। इस साल का और कितना आउटस्टैंडिंग है वो 15,000 है, क्योंकि ये 16,200 में 1,200 लास्ट ईयर का घुसा हुआ है। समझ में आया? तो वो 1,200 हमने माइनस कर दिया, तो 15,000 अब सब्सक्रिप्शन आ गया 75। तो पहला दो एडजस्टमेंट कंप्लीट। थर्ड एडजस्टमेंट देखिए, value of sports material in the beginning of the year बोल रहा है 3,000, एंड में बोल रहा है फाइव, 4,500। तो सर एक ठो स्पोर्ट्स मटेरियल का लेजर बना लेते हैं। Working note, working note, sports material, subscription का भी अकाउंट आप बना सकते हो ऐसे आपको, आपको अगर मन है तो। तो स्पोर्ट्स मटेरियल का आ रहा है to balance BD opening 3,000 और क्लोजिंग बोला था 4,500 बाय बैलेंस सीडी, चेक कर लेते हैं 3,000, 4,500, हाँ ठीक है सर। और उसके ऊपर क्या बोला था, बाय स्पोर्ट्स मटेरियल 11,500, तो हमने खरीदा था कुछ 11,500। तो जब स्पोर्ट्स मटेरियल खरीदते हैं तो यहाँ पे लिखेंगे to receipt payment account, sports material account debit to receipt payment या टू कैश जो भी। तो ये परचेज किए थे हम लोग, अरे यार भूल जाते ना, जो दिमाग एकदम पागल हो गया है। 15,500, 11,500 था वो, 11,500 देखा पढ़े हम 11,500, बोल हम गलत दिए, क्या करे क्या करे, बुढ़ापा आ रहा है। तो टोटल अमाउंट कितना आ रहा है 14,500। तो हम लोग कंज्यूम कितना का किए है, माइनस फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड, सिर्फ 10,000। तो यहाँ पे आप लिखेंगे by income expenditure account bracket में बैलेंसिंग फिगर By income expenditure account balancing figure 10,000, ये जाएगा sir amount to sports material, amount is 10,000। कहां से आया सर 10,000? उसके लिए आपको चेक करना पड़ेगा वर्किंग नोट, तो ब्रैकेट में लिख दो working note. Subscription done, sports material done. उसके बाद क्या बचा है sir? Depreciation to be provided at 10% per annum on furniture. Depreciation provide करना है 10% ऑन फर्नीचर। तो इतना आसान तो नहीं है। क्यों नहीं है सर? क्योंकि फर्नीचर का शुरू में कोई वैल्यू दिया हुआ है? कुछ नहीं दिया हुआ है, बस फर्नीचर बोल दिया है कि हम लोग खरीदे हैं। कब खरीदे हैं सर? फर्स्ट अक्टूबर 2017 को खरीदे हैं। We have purchase furniture on first October 2017 for 20,000 rupees. इस पे 10% लेना है, तो कितना डेप्रिसिएशन आ रहा है, कितना डेप्रिसिएशन आएगा खुद ही कैलकुलेट कर लो। टू डेप्रिसिएशन, टू डेप्रिसिएशन अकाउंट कितना आएगा? 20,000 का फर्नीचर है, 6 मंथ्स के लिए लोगे 10% पर एनम के हिसाब से। 10% पर एनम बोला है ना? हाँ बोला है। पर एनम नहीं बोलता तो 6 मंथ्स माने फिर, फिर मुश्किल हो जाता है। 20,000 into 6 divided by 12 into 10,000 into 10%। ठीक है सर, हो गया। कितना आया? दो हजार, एक हजार रुपया आ रहा है कंप्लीट। और तो कुछ बच नहीं रहा है, बस जो है यही है सर। सरप्लस ही लग रहा है सर, क्योंकि क्रेडिट साइड में 75,000 है, यहाँ पर तो इतना बड़ा अमाउंट है ही नहीं। तो चलिए सर ठीक है, टोटल कितना आ रहा है? 75,000 प्लस 1,100, 450, 3,500, eight double zero five zero, eight double zero five zero minus thirty one five hundred minus one two five zero minus twenty three thousand minus thirteen thousand one hundred minus one thousand. भाई बड़ा क्लोज आ गया। टू सरप्लस 10,200 आ रहा है। अपना आंसर है 10,200। चलो भाई शुक्र है मैच किया। 10,200। कहाँ कहाँ झमेला आया यहाँ? सब्सक्रिप्शन वाला समझने में आपको थोड़ा सा टाइम लगा, उसके बाद कुछ खास नहीं, बस स्पोर्ट्स मटेरियल। डेप्रिसिएशन तो बहुत ईजी था, स्पोर्ट्स मटेरियल समझने में हल्का सा टाइम गया, और, अ, सब्सक्रिप्शन जितना आपका छोटा छोटा टॉपिक्स अच्छे से किया हुआ रहेगा इतना ज्यादा आपको ईज होगा ये सारा काम करने में।
ठीक है सर, चलिए सर कंटिन्यू करते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। क्वेश्चन नंबर 46, क्वेश्चन नंबर 46, ओहो हो हो, क्या ही है 46। Okay, from the following receipt and payment account of Premier Club and the information supplied, prepare the income expenditure account for the year ended 31st March 2021 and balance sheet as at that date. Oh, so we have income expenditure and balance sheet now. तो अब आ गया ये सबसे बड़ा टाइप का क्वेश्चन जो आप लोग एग्जाम में आराम से एक्सपेक्ट कर सकते हो। ऊपर से टर्म टू सब्जेक्टिव होना है, अब कितना मैक्सिमम मार्क्स आएगा ये तो हमें नहीं पता है, बट, uh, अच्छा खासा ही आएगा। चलो भाई स्टार्ट करते हैं 46 के साथ। एक बार क्वेश्चन को आप लोग रीडिंग दो, है कि नहीं। अब क्वेश्चन नंबर 46 अगर हम लोग डिस्कस करेंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा receipt and payment account. Receipt and payment account आपको मिल रहा है, और रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट है नॉर्मल, और उसके बाद एडजस्टमेंट है। एडजस्टमेंट में क्या क्या है? सब्सक्रिप्शन को लेकर एडजस्टमेंट है, सैलरी को लेके है, और कुछ है सर, और सर बिल्डिंग को लेकर है, फर्नीचर को लेकर है, बुक्स को लेकर है। एडजस्टमेंट नहीं है, एडजस्टमेंट नहीं है, नॉर्मल है। और फिर डेप्रिसिएशन बोला है। अब इस टाइप का क्वेश्चन कैसे बनाते हैं सर, कैसे बनाते हैं इस टाइप का हम लोग एडजस्टमेंट? चलिए ठीक है, किस कैसे हम लोग सॉल्व करें ये पूरा क्वेश्चन सर, इसको समझा दीजिए, इसको समझना पड़ेगा, है ना। चलिए सर, कोई दिक्कत है नहीं, देयर इज नो दिक्कत एट ऑल, ओके, बस ठंडा दिमाग रखना है। अब क्योंकि आपको बैलेंस शीट बनाना है, क्योंकि आपको इनकम एक्सपेंडिचर बनाना है, बहुत सारा आइटम्स को आपको कंसिडर करना होगा, ठीक है। तो पहले तो हम लोग फॉर्मेट बना लेते हैं of the things that we need to make. What do we need to make? We need to make income expenditure account, we need to make income expenditure and balance sheet. तो पहले उसका फॉर्मेट बना लेते हैं। चलिए सर, टाइम लगेगा इस बार, दिमाग एकदम शांत रखिएगा, ठीक है, एकदम अच्छे से इसको करना है सर। ये नहीं हुआ तो आपके लिए बहुत बड़ा दिक्कत क्रिएट हो जाएगा। यही तो आएगा, यही तो अल्टीमेट हम लोग का एम है, इसको कंप्लीट करना। अगर आप इसी में हार गए, यही अच्छा नहीं लग रहा, यही नहीं बन रहा, तो हो गया खत्म, game over. This is the end game, we are in the end game now. समझ रहे हो? पता नहीं कितना लोग मार्वल देखता भी है कि नहीं आजकल। चलिए चलिए चलिए, ये बन गया हम लोग का बैलेंस शीट। देखिए थोड़ा सा, अ, जगह का लिबर्टी लेके ही कर रहे हैं हम लोग, है ना। कुछ तो गड़बड़ लग रहा है लाइन में हमको, थोड़ा सा ओसीडी हो जाता है कहीं ना कहीं। छोड़ो यार, इतना करना क्या है, इतना ज़्यादा हाइप होके कोई फ़ायदा है, जो है सो है। चलिए स्टार्ट करते हैं सर। तो यहाँ पर हम लोग बना लेते हैं इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट।
ठीक है, और यहाँ पे बना लेते हैं हम लोग balance sheet as at 31/3/21 year ending start करते हैं। ओके सर, अच्छे से पूरा आराम से आपके जैसे ही। अब यहाँ पर मजेदार चीज, बैलेंस बीडी बोला है 7000। ऐसे तो हम लोग इग्नोर कर देते थे, बोलते थे इनकम एक्सपेंडिचर, लेकिन अब तो बैलेंस शीट भी बनाना है। तो सर ओपनिंग बैलेंस किधर जाएगा? अब सर ओपनिंग बैलेंस शीट हम लोग को दिया है क्या? नहीं दिया है ना। ओपनिंग बैलेंस शीट भी बनाना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग को क्लोजिंग बैलेंस शीट में एक आइटम चाहिए होता है जिसको बोलते हैं कैपिटल फंड। और आप पूरा क्वेश्चन अगर आप चेक करेंगे तो आपको कैपिटल फंड नहीं दिया हुआ है। पूरा क्वेश्चन आप चेक कर लो, आराम से चेक कर लो, वो कैपिटल फंड आपको खुद निकालना पड़ेगा ओपनिंग बैलेंस शीट बना के। तो साथ में और एक फॉर्मेट बनाएँगे सर ओपनिंग बैलेंस शीट का। है दुख है जिंदगी में, क्या करे, क्या करे, दुख है तो है। What can you do, what can I do, we both have to be on the same page. इसको कर लेते 2020। तो ये हो गया अपने लिए ओपनिंग बैलेंस शीट, और ये जो बना रहे ये है क्लोजिंग बैलेंस शीट। क्लोजिंग वाला लेटेस्ट हो गया, ओपनिंग वाला लास्ट ईयर का हो गया। अब यहाँ पर देखिए जो पहला आइटम है, और एक आइटम को नहीं छोड़ेंगे, सारा आइटम कहीं ना कहीं जाएगा, सब चोर है एक नंबर, सारा का सारा आइटम कहीं ना कहीं जाना जरूरी है। देख रहे हो, जब मैं यहाँ पर तीन ठो पेज ब्लैंक छोड़ के चल रहा हूं इस, इस पर्टिकुलर सम के लिए, जब मैंने ये सब सम्स बनाया मैंने दो तीन पेज ब्लैंक ही छोड़ दिया है एक एक सम के लिए। लगेगा, मेरे को पता है लगेगा, आप लोग को भी लगेगा। पेज यूज करने से ना डरे, जिंदगी भर तो खाली एक ही कॉपी में क्लास 6 से 10 तक पार हो गया, अभी थोड़ा यूज कर ले। तो ओपनिंग बैलेंस कितना बोला, seven thousand, seven thousand rupees बोल रहा है ओपनिंग बैलेंस। तो ये seven thousand rupees opening balance sheet में जाएगा। यहां पे लिखेंगे आप cash seven thousand, opening balance sheet में कैश चला गया 7000। ठीक है, हर एक आइटम कहीं ना कहीं प्लेस होगा इस बार। डन। फिर सब्सक्रिप्शन दिया हुआ है, फिर सब्सक्रिप्शन दिया हुआ है। अब सब्सक्रिप्शन में झमेला है, थोड़ा बहुत हल्का फुल्का झमेला है, आराम से देख लेते हैं। ठीक है, आराम से देख लेते हैं, Subscriptions Account बना लेते हैं। झमेला नहीं चाहिए ना लाइफ में तो सब चीज का लेजर बना लो। अगर झमेला नहीं चाहिए जिंदगी में तो हर चीज का लेजर बनाने के लिए आप रेडी रहो। Subscription account by receipt payment account, total कितना आया है रिसीट पेमेंट अकाउंट में? 29,000 आया है। ठीक है, तो यहां लिख देता हूं मैं 29,000। मस्त हो गया। अब उसके बाद देखिए यहां पर बोल रहा है सब्सक्रिप्शन का 21-22 के लिए 4,000 है। हम लोग का ईयर क्या है अभी 2021, तो 4000 एडवांस में आ गया, तो सर एडवांस में डाल दीजिए नेक्स्ट ईयर का। तो यहां पे लिखिए to balance CD closing advance 4000, closing advance 4000 लिख लिया मैंने। उसके बाद, उसके बाद कोई फिगर है देखने लायक? यहां पर बोल रहा है 2021 के लिए 20,000 है और 1920 के लिए 5,000 है। ये कंसेप्ट को अब होल्ड पे रखता है, इसको आगे बढ़ाने के लिए, इसको क्रॉस चेक करने के लिए मेरे को और एडजस्टमेंट देखना होगा। और मेरा ऐसा मन बोल रहा है कि अभी हम लोग नहीं घुसते हैं एडजस्टमेंट में, अभी पहले ये पूरा रिसीट पेमेंट को प्लेस कर देते हैं, फिर एक एक करके हम लोग वापस एडजस्टमेंट पे आएंगे। अभी सब कुछ ऊपर नीचे करेंगे तो आप भी फेडअप हो जाइएगा, छोड़ देते हैं, कंटिन्यू करते हैं। होल्ड पे रख दिए ना, ये दो आइटम होल्ड पे है, वापस आएंगे इस पे। Hire of ground, hire of ground मतलब अपना जमीन को भाड़ा पे दिए हो तो उससे पैसा आया रेंट, तो 14,000 आएगा सर, इनकम है हम लोग के लिए, तो इनकम में लिखेंगे by hire of ground, by hire of ground 14,000 आ गया हायर ऑफ ग्राउंड। उसके बाद देखिए सरप्लस फ्रॉम एंटरटेनमेंट इवेंट्स, पहले ही बोल दिया प्रॉफिट हुआ है, अच्छा बात है, तो प्रॉफिट है तो सीधा डाल देंगे। Surplus for from entertainment events, by surplus from event, entertainment events ही लिख देना एग्जाम में। कितना है? 8,000। उसके बाद सेल ऑफ ओल्ड न्यूज़पेपर आएगा 2,000, बिल्कुल आएगा, by sale of newspaper, old newspaper 2,000, complete, एकदम कंप्लीट। उसके बाद आ जाएगा सर सैलरी, सैलरी में एडजस्टमेंट है, कोई बात नहीं, जितना सैलरी दिया उतना तो लिख ले, 28,000। तो यहां पे लिख लेते हैं टू सैलरीज या टू बाय टू सैलरी 28,000 लिख लिया, एडजस्टमेंट आएगा जब देखा जाएगा। General expense 6,000, electricity charges 4,000, general expense 6,000, electricity charges 4,000। To general expense, to electricity charges, हो गया। और कुछ है? बुक्स, बुक्स आता है, किधर आता है बुक्स? Balance sheet, balance sheet में जाएगा, तो बुक्स को डाल दीजिए बैलेंस शीट में 10,000। कैसे डाले सर? नया बैलेंस शीट में जाइए, क्लोजिंग बैलेंस शीट में हेडिंग लिखिए बुक्स और इसमें ऐड कर दीजिए न्यू 10,000 या परचेज ड्यूरिंग द ईयर 10,000, ऐसे ऐड कर दीजिए। क्यों? हो सकता है पहले से बुक्स हो, बाद में पता चलेगा, बाद में पता चलेगा। हो गया कंप्लीट। न्यूज़पेपर खरीदे हैं 8,000 का, ये तो नॉर्मल खर्चा है, कोई फिक्स्ड एसेट तो नहीं है। टू न्यूज़पेपर 8000, न्यूज़पेपर 8000 हो गया सर। और उसके बाद आता है बैलेंस सीडी, क्लोजिंग बैलेंस है तो क्लोजिंग बैलेंस शीट में जाएगा 4000, तो क्लोजिंग बैलेंस शीट में डाल दीजिए कैश 4000। सारा देखिए रिसीट पेमेंट का आइटम प्लेस कर दिए। क्या पेंडिंग है? सब्सक्रिप्शन बस पेंडिंग है, बाकी सारा काम कर दिए हम लोग, ठीक है। चलिए अब आगे आते हैं। Club has 50 members each paying annual subscription of 500। Club में 50 मेंबर है, 500 दे रहे, तो टोटल कितना हो रहा है? 500 into 50 is equal to 25,000। Total मेरे को आना कितना चाहिए? 25,000। तो यहां पर हम लोग लिखेंगे Subscriptions Account में to income expenditure account. Income expenditure account में फिगर आता है which should come this year, इस साल में जो आना चाहिए, कितना आना चाहिए? 500, 500 into 50 members, whatever, 25,000 rupees. Sir ये लिख के क्या मजा आया आपको, क्यों किए सर आप ये? अब देखिए ऊपर एडजस्टमेंट 2021 का मिला कितना है? 20,000। मिलना कितना चाहिए था? 25,000, क्योंकि 50 मेंबर है, 50 members are there, so we should have received 25,000, we received only 20,000, 5,000 is still outstanding, 5,000 is still outstanding. So यहां पर आप लिखेंगे बाय बैलेंस सीडी 2020-21, जो करंट ईयर है, इसके लिए अभी भी 5,000 आउटस्टैंडिंग है। इसके लिए सर अभी भी 5,000 रुपीज आउटस्टैंडिंग है, ठीक है, लिख दिया मैंने। इनर कॉलम में क्यों लिखे हैं आप सर? और देखिए लास्ट ईयर, लास्ट ईयर का हम लोग को कितना मिला है? 5,000। अब आप नीचे वाला एडजस्टमेंट पढ़िए, adjustment number B, adjustment B पर आप ध्यान दीजिए। Subscription outstanding as on 31 March 2020, मतलब बिगिनिंग में, साल का बिगिनिंग में आउटस्टैंडिंग कितना था सर? 6,000। साल का बिगिनिंग में आउटस्टैंडिंग कितना था? 6,000। मिला कितना? 5,000। अभी भी कितना बाकी है? 1,000। तो सीधा Subscriptions Account में आ जाइए, 2019-20 का अभी भी 1,000 रुपीज बाकी है, और साल का बिगिनिंग में कितना मिलना चाहिए था? To balance BD 6,000। This is called opening outstanding. Total आ गया इधर सर 6,000। देखिए दोनों साइड मैच हो रहा है, 35,000, 35,000 मैच हो रहा है, तो कोई और आइटम मिसिंग नहीं है, हम लोग का लेजर बैलेंस हो रहा है, कोई और आइटम मिसिंग नहीं है। सर ये करके क्या मजा आया? इनकम एक्सपेंडिचर का फिगर मिला, इनकम एक्सपेंडिचर का फिगर मिला 25, तो सब्सक्रिप्शन में हम लोग डाल देंगे इनकम एक्सपेंडिचर में by subscription account, by subscription account 25,000। और क्या मिजा-, मजा मिला सर आपको ये करके? देखिए ओपनिंग आउटस्टैंडिंग ओपनिंग आउटस्टैंडिंग 6000 है, यानी कि जो ओपनिंग बैलेंस शीट है उसमें सब्सक्रिप्शन आना बाकी था 6000, तो ओपनिंग बैलेंस शीट में चले जाइए, यहां पर लिखिए outstanding subscription, outstanding subscription 6000, outstanding subscription आ गया सर 6000। ये भी तो एसेट है ना हम लोग के लिए, मिला नहीं था लास्ट ईयर। उसके बाद देखिए रिसीट पेमेंट अकाउंट तो 29,000 पोस्टेड किया ही हुआ है रिसीट पेमेंट में। अब उसके बाद आप देखिए क्लोजिंग एडवांस, आप नोटिस करिए क्लोजिंग एडवांस दिया हुआ है, क्लोजिंग है तो क्लोजिंग बैलेंस शीट में आएगा और एडवांस है तो लायबिलिटी में जाएगा 4000। तो यहां पे लिखिए आप एडवांस सब्सक्रिप्शन या सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस, ऐसा आप कुछ लिख सकते हो, 4000 लायबिलिटी साइड में, लेकिन लायबिलिटी साइड में जाएगा। कंप्लीट। उसके बाद और एक आइटम बाकी है sir, look at this one, by balance CD. By balance CD का मतलब क्या होता है, मैंने पहले आप लोग को बताया सब्सक्रिप्शन का फॉर्मेट में लिंक मिल जाएगा, सब्सक्रिप्शन का अलग से डिटेल में डिस्कशन हुआ है कैसे लेजर बनाते हैं। तो बाय बैलेंस सीडी इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है सर क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग, साल का एंड में कितना मिलना बाकी है, टोटल 6000 है, उसमें से 1921 1000 है, 2021 5000 है। तो यहां पर क्लोजिंग बैलेंस शीट में लिखिए आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन या सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग। अच्छे लड़के हम लोग, अच्छे बच्चे हम लोग, तो हम लोग क्या करेंगे सर, हम लोग लिख देंगे इसमें 1920 का 1000 बाकी है और सर 2021 का इसमें 5000 बाकी है। ब्रेकअप दिखा देंगे हम लोग, क्यों? क्योंकि हम लोग अच्छे बच्चे हैं। सिंपल, टोटल आ गया 6000, टोटल आ गया 6000, एकदम कंप्लीट। तो देखिए कितना जगह पोस्टिंग हुआ एक Subscriptions Account को लेके, कितना जगह पोस्टिंग हुआ, ये सोचने वाला चीज है। तो आप देखिए सब्सक्रिप्शन का जो 5 और 20 बाकी था, मैंने बोला था पेंडिंग है, इसको यूज कर लेंगे, हम लोगों ने तीनों को यूज कर लिया, तीनों को यूज कर लिया, कंप्लीट एकदम, सबको पोस्ट भी कर दिया। अब थर्ड वाला एडजस्टमेंट पे ध्यान दीजिए। ऑन 31 मार्च 2021, मतलब एंड में, सैलरी आउटस्टैंडिंग अमाउंटेड टू 2000, ठीक है। तो पहले तो आउटस्टैंडिंग सैलरी हो गया सर 2000, तो सैलरी में ऐड कर लीजिए, add outstanding in the end, in the end 2000। अब अगर आउटस्टैंडिंग है तो लायबिलिटी है, तो लायबिलिटी में चले जाइए, closing balance sheet, outstanding salary 2000, दोनों जगह पोस्ट होगा। एडजस्टमेंट, एडजस्टमेंट दो जगह पोस्ट होता है, इसके अंदर का जितना आइटम है सब एक जगह पोस्ट होगा, और इसके बाहर का यानी कि रिसीट पेमेंट के अंदर जितना आइटम है सब एक जगह पोस्ट होगा, और रिसीट पेमेंट के बाहर जितना आइटम है सब दो जगह पोस्ट होगा। तो सैलरी आउटस्टैंडिंग देखो 2000 किधर गया, एक तो इनकम में गया, ऐड हो गया, अ, सॉरी एक्सपेंस में ऐड हो गया, और वहाँ पर अपने पास बैलेंस शीट में भी चला गया। उसके बाद देखिए salary paid in the year ended thirty first March, thirty first March 2021 included 6000 for the last year. पिछले साल का, पिछले साल का अभी पेमेंट किया 6000, तो ये 28,000 जो हमने पे किया था सैलरी, इसमें 6000 लास्ट ईयर का घुसा हुआ था। तो सर वो आपको माइनस करना पड़ेगा, तो माइनस कर देते हैं आउटस्टैंडिंग इन द बिगिनिंग 6000, ठीक है, 24,000 आ रहा है। लेकिन सर ये आउटस्टैंडिंग इन द बिगिनिंग 6000 मतलब पहले देना बाकी था, तो लास्ट ईयर का बैलेंस शीट का लायबिलिटी था ये। तो ओपनिंग बैलेंस शीट में चले जाइए और यहाँ पर लिखिए, ओपनिंग बैलेंस शीट में चले जाइए और यहाँ पर आप लोग लिखिए आउटस्टैंडिंग सैलरी, लास्ट ईयर का भी तो सैलरी देना बाकी था 6000, तो इस बार जो मैंने 28 दिया उसमें ये 6000 घुसा हुआ था, और वो करने 28 देने के बाद भी 2000 देना बाकी है, वो 2000 मैंने नया बैलेंस शीट में लिख दिया, पुराना वाला 6000 यहाँ प्लेस कर दिया, और देखो दोनों का एडजस्टमेंट हम लोग इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में भी कर दिए, दो जगह आ गया। उसके बाद फोर्थ एडजस्टमेंट ऑन फर्स्ट अप्रैल 2020, यानी कि opening, the club owned building valued at 2 lakh. तो बिल्डिंग का वैल्यू बोल रहा है 2 लाख, फर्नीचर बोल रहा है 20, बुक बोल रहा है 20। बिल्डिंग 2 लाख, फर्नीचर 20, बुक 20। ओपनिंग बैलेंस शीट में चले जाइए, बिल्डिंग 2 लाख, फर्नीचर 20, और क्या बोला था, बिल्डिंग फर्नीचर और, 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 और बुक्स 20, बुक्स 20। सर आपने बोला एडजस्टमेंट दो जगह आएगा, एक जगह लिखे हैं आप, क्यों टेंशन ले रहे हैं? जो चीज ओपनिंग बैलेंस शीट में था क्लोजिंग बैलेंस शीट में भी तो आएगा। तो क्लोजिंग बैलेंस शीट में बुक्स, बुक्स का ओपनिंग वैल्यू मिल गया अब आपको 20, मैंने बोला था आएगा, आ गया बुक्स। चलो उसके बाद नीचे में डाल दो कहीं फर्नीचर, फर्नीचर का वैल्यू भी आ गया सर 20। और सर इनर कॉलम क्योंकि डेप्रिसिएशन लगाना है, और एक दिया हुआ है बिल्डिंग, बिल्डिंग का वैल्यू बोल दिया 2 लाख, बिल्डिंग का वैल्यू बोल दिया 2 लाख। लास्ट ईयर जो था वही है इस साल, जिसमें बड़ा है वो बढ़ा दिए, जिसमें घटेगा घटा देंगे। उसके बाद कुछ है, बस खाली हम लोग को डेप्रिसिएशन लगाना है फर्नीचर पे, तो फर्नीचर पे खाली डेप्रिसिएशन चार्ज करना है कितना, फर्नीचर पे डेप्रिसिएशन चार्ज करना है 10%, तो वैल्यू कितना दिया हुआ है 20,000, 20,000 का 10% हो गया 2,000, माइनस डेप्रिसिएशन 2,000, कितना आ गया 18,000। और सर ये जो डेप्रिसिएशन आपने चार्ज किया है ये जाना चाहिए इनकम एक्सपेंडिचर में, टू डेप्रिसिएशन 2,000। तो अपना इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट कंप्लीट, अपना ओपनिंग बैलेंस शीट और क्लोजिंग बैलेंस शीट दोनों कंप्लीट। कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी भी बाकी है। अब क्या बाकी है सर? बैलेंस करना बाकी है। बैलेंस करते हैं। सबसे पहले आप बैलेंस करेंगे ओपनिंग बैलेंस शीट। सबसे पहले आप बैलेंस करेंगे ओपनिंग बैलेंस शीट। कितना आ रहा है? 7,000। ये, अ, आप एसेट वाला साइड को पहले बैलेंस कर लीजिए, एसेट लायबिलिटी, ठीक है सर, 13,000 प्लस 2 लाख प्लस 20,000 प्लस 20,000, 2,53,000, 2,47,000 आ रहा है। कैपिटल फंड, कैपिटल फंड का बैलेंस, तो कैपिटल फंड निकाल लिया हमने 2,47,000। देखते हैं यहाँ तक हम लोग का सम ठीक है कि नहीं है, देखते हैं, थोड़ा सा चेक कर लेते हैं। देखिए 2,47,000 आना तो चाहिए। कैपिटल फंड एज ऑन 1 अप्रैल 2020 2,47,000 आया, तो 2,47,000 आ गया कैपिटल फंड। अब यही कैपिटल फंड तो यहां पर ओपनिंग बनेगा, तो यहां पर लिखिए कैपिटल फंड कितना था, 2,47,000, 2,47,000, हाँ जी। अब इसमें एडलेस क्या होगा, सरप्लस या डेफिसिट? तो यहां पर आप चेक कर लीजिए सरप्लस आ रहा है कि डेफिसिट। मेरे ख्याल से सरप्लस आना चाहिए। 25 तो है, 14 है उधर में, बड़ा कम आएगा अमाउंट, बहुत ज़्यादा अमाउंट नहीं आ रहा है मेरे को लग रहा है। जो भी 25, 14, 8 और 2, 49,000 आ गया टोटल। 2 सरप्लस, 49 माइनस 24 माइनस 10 माइनस 10, 5,000 बस, बस 5,000 आ रहा है सरप्लस। देखें तो भाई करेक्ट है क्या? बस, अच्छा यही करेक्ट आंसर, सरप्लस 5,000 करेक्ट है भाई। और फिर ये सरप्लस को क्या करेंगे आप, कैपिटल फंड में ऐड कर लेंगे, प्लस सरप्लस 5,000, तो 5,000 प्लस 2,47,000 कितना देगा आपको, 2,52,000। और 2,52,000 को अगर आप बैलेंस शीट में पूरा का पूरा टैली करेंगे, 2,52,000 प्लस 6, ये आ रहा है 2,58,000।
होपफुली ये साइड भी मैच हो। अच्छा बुक्स को ऐड कर देते, इधर 30 आ गया, बुक्स को ऐड कर देते 30 आ गया, तो टू लाख फिफ्टी एट है ना इधर, तो 30, 48, 58, टू लाख फिफ्टी एट इधर भी आ रहा है, 2,58,000। अपना क्लोजिंग बैलेंस शीट मैच हो गया। ओहो हो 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 भाई थकावट हो गई अब तो। <laughs> है ना भाई, टाइम कंज्यूमिंग, एक्सप्लेन करते करते डबल टाइम लगता है। शांति से बैठ के बनाएंगे तो हाफ टाइम लगेगा। तो अगर 40 मिनट्स लगा एक्सप्लेन करके बताने में आपको, तो 20 मिनट्स में हो जाना चाहिए। देख लीजिए इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट ये रहा आपका, क्लोजिंग बैलेंस शीट ये रहा और आपका ओपनिंग बैलेंस शीट ये। और जहां तक बात रही ओपनिंग, अ, सॉरी, जहां तक बात रही वर्किंग नोट की, आपका Subscriptions Account ही एक इंपॉर्टेंट था, वो मैंने बना दिया। बिना बनाए भी चल जाता, बट उतना मेंटल कैलकुलेशन से अच्छा करके दिखा दो। उतने बुद्धिमान होते तो खोजते खोजते हमारा वीडियो थोड़ी देख रहे होते। चलिए ठीक है सर, कंटिन्यू करते हैं अब क्वेश्चन नंबर 47 के साथ। हाँ भाई, तो 47 में क्या दिया हुआ है? 47 में भी सेम चीज बोला हुआ है। Following is the summary of cash transactions of the Royal Club for the year ended 31st March 2021। सही है। और यहां पर हम लोग को क्या बनाने बोला है? हम लोग को बोला है prepare income expenditure account of the club for the year ended 31st March 2021 and balance sheet. तो यहां पर कुछ कुछ एडजस्टमेंट दिया हुआ है, राइटिंग ऑफ 5000 एंड ये, और मतलब डेप्रिसिएशन दिया हुआ है, कुछ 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 डेप्रिसिएशन दिया हुआ है और कुछ कुछ हिंट्स दिया हुआ है। हिंट दिया हुआ है कि लाइफ मेंबरशिप फी कैपिटलाइज करना है, legacy is credited to the income expenditure account not being for specific purpose. चलो ठीक है, हिंट यूज कर लेंगे। और यहां पर अपने पास थोड़ा हल्का फुल्का एडजस्टमेंट्स है, लेकिन सर बैलेंस शीट बनाना पड़ेगा, क्योंकि ओपनिंग बैलेंस शीट भी बनाना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग को कैपिटल फंड नहीं दिया हुआ है ओपनिंग पूरा सम में। सो 46 लास्ट किए थे, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था, 47 पे अब मूव कर रहे हैं। तो हम लोग को क्या करना है, income expenditure balance sheet opening closing दोनों, ठीक है। बोलता नहीं है लेकिन बनाना पड़ेगा, कुछ नहीं कर सकते, कुछ भी नहीं कर सकते। चलिए इनकम एक्सपेंडिचर तो हम ऊपर बना लेंगे, एक बार देख लेते मेरे पास पेस्ट कर सकते हैं क्या। ओहो हो हो हो, रेडी हो गया। देखा, फांकी पूरा एकदम मार सकते हैं जिंदगी में। पेस्ट, ओपनिंग बैलेंस शीट के लिए भी जगह है, क्लोजिंग बैलेंस शीट भी रेडी हो गया। क्या बात, आप ही लोग को थोड़ा खटना पड़ेगा। अच्छा ईयर एंडेड देख लेते हैं पहले। ईयर एंडेड 31 मार्च 2021 के लिए बनाना है, कोई दिक्कत नहीं है। 21 का बैलेंस शीट रेडी है, ये रहा 20 के लिए opening, this is called the opening balance sheet, this is the closing balance sheet, ठीक है सर। और यहां पर अपने पास आने वाला है इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट।
बोरिंग लगे लगे टाइम बहुत जा रहा है तो फिर आप वीडियो को थोड़ा ज़्यादा अमाउंट पे प्ले कर ले, वन पॉइंट फाइव एक्स पे स्पीड पे पे प्ले कर लो भाई, ऐसे लिबलिबाओ मत, ठीक। तो चलिए भाई अब स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आ गया अपने पास इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट। क्या बात, क्या बात, क्या बात, रेडी है? चलिए तो सबसे पहले पहला item balance BD, cash in hand cash at bank, किधर जाएगा? ओपनिंग बैलेंस शीट में जाएगा। टेन थाउजेंड और ट्वेंटी वन नाइन हंड्रेड लिख लेते हैं ओपनिंग बैलेंस शीट में, cash in hand cash at bank.
कितना कितना अमाउंट जा रहा है सर? अमाउंट जा रहा है टेन थाउजेंड और twenty one thousand nine hundred,
ten thousand और twenty one thousand nine hundred. Outer column में ही सीधा लिख देते हैं ना, इसका इनर बनाने का जरूरत क्या था, आई डोंट नो। वहां पर दिया था तो मैं भी थोड़ा बह गया, बट इसका कोई रोल नहीं है,
ठीक है। Cash in hand cash at bank opening balance sheet में पोस्ट कर दिए, क्या बात। अब उसके बाद देखते हैं एंट्रेंस फीस दिया है सर। एंट्रेंस फीस तो नॉर्मल इनकम है अपने लिए, है ना, एंट्रेंस फीस को लेके कोई एडजस्टमेंट भी नहीं होता यूजुअली। तो एंट्रेंस फीस हो गया twenty five thousand five hundred
by entrance fees twenty five thousand five hundred. उसके बाद क्या है सर, सब्सक्रिप्शन दिया है वन लाख सिक्सटी थाउजेंड। सब्सक्रिप्शन में तो पक्का एडजस्टमेंट होगा। Subscription in arrear in the beginning of the year बोला है, एंड ऑफ द ईयर भी बोला है,
हल्का सा एडजस्टमेंट है, ज्यादा नहीं है, एक लाइन का एडजस्टमेंट है, ज्यादा कुछ तो नहीं बोला है इसमें। तो सब्सक्रिप्शन जो हम लोग को मिला है उसमें हम लोग ऐसी ऐसी कर सकते हैं छोटा मोटा एडजस्टमेंट। तो सब्सक्रिप्शन बोल दिया वन लाख सिक्सटी, तो यहीं पे लिख लेते हैं, अकाउंट बनाने का जरूरत नहीं पड़ेगा।
बाय सब्सक्रिप्शन कितना अमाउंट बोला है, अमाउंट बोल रहा है वन लाख सिक्सटी, लेकिन वन लाख सिक्सटी में ऐड कर लेंगे outstanding in the end less outstanding in the beginning, इसी छोटा सा एडजस्टमेंट में ही काम हो जाएगा। आउटस्टैंडिंग इन द बिगिनिंग बोल रहा है थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड, एंड बोल रहा है फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो भैया कर लिया हमने। एंड में बोला है फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड ना, हाँ फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड एंड का है और बिगिनिंग का है थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड। लिख लिया हमने सब्सक्रिप्शन। बस नेट एडजस्टमेंट अमाउंट कितना आ रहा है, one lakh sixty minus three thousand five hundred plus four thousand five hundred. इसको कैलकुलेट ही क्यों किया हम पता नहीं, वन लाख सिक्सटी वन थाउजेंड ही तो आएगा, एक हज़ार का ही तो क्या है,
वन लाख सिक्सटी वन। लेकिन सर इसमें एक छोटा सा ट्विस्ट है, आउटस्टैंडिंग इन द एंड जो बोला है ना वो एंड वाला पोर्शन बोल रहा है, मतलब एंड ऑफ द ईयर, तो फिर ऑब्वियस बात है क्लोजिंग बैलेंस शीट में आना चाहिए। तो आउटस्टैंडिंग इन द एंड
यहां पर एसेट हो गया आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन।
4,500। और इन द बिगिनिंग जो बोला था वो outstanding subscription opening balance sheet में चला जाएगा 3,500। लास्ट क्वेश्चन में ऐसे ही किए थे सर, सेम कंसेप्ट, तो ऑब्वियस बात है एसेट था अपने लिए। उसके बाद देख लेते हैं, लेगेसी बोला है, लेगेसी 16,500। Legacy is kind of donation only, किसी चीज के लिए पैसा मिला है, कोई आपको पैसा दे दिया, बोला ये वाला काम कर देना, लेकिन यहाँ पर स्पेसिफिक पर्पस नहीं दिया, कोई पैसा दिया है बस ठीक है डन। तो donation legacy kind of side by side जाता है, थोड़ा सा डिफरेंट होता है वो थ्योरी, थोड़ा आप लोग अगर वीडियो देख लेंगे लेगेसी का तो आप लोग को क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर आता है लेगेसी, तो लेगेसी का अमाउंट कितना आ रहा है, लेगेसी का अमाउंट आ रहा है 16,500। नॉर्मली इसको एज एन इनकम ट्रीट करेंगे और ऊपर से हिंट में भी बोल दिया है इनकम एक्सपेंडिचर को क्रेडिट कर देंगे क्योंकि स्पेसिफिक पर्पस नहीं है, ठीक है। Life membership fees, life membership fees by default capital fund में ऐड होता है 25,000। तो सर हम लोग क्लोजिंग बैलेंस शीट में जाएँगे, यहां पर लिखेंगे कैपिटल फंड, अमाउंट मालूम नहीं है हम लोग का, अमाउंट मालूम नहीं है, ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसमें बस आप ऐड कर दो लाइफ मेंबरशिप फी 25,000, 25 ही था आई होप, हाँ वही करके आप छोड़ दो। Surplus from entertainment events 5,600, normal income है, बाय सरप्लस फ्रॉम इवेंट, आप एंटरटेनमेंट इवेंट भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। 5,600 कंप्लीट। तो डेबिट साइड कंप्लीट हो गया, रिसीट पेमेंट का आप क्रेडिट में आता है, रेंट देना पड़ेगा 16,800। रेंट में कुछ है एडजस्टमेंट? हाँ जी दिख रहा है, 6 मंथ्स रेंट दिख रहा है मेरे को, 6 months rent 1400 per month was due in both the beginning of the year and end of the year. Rent में एक एडजस्टमेंट है, तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे to rent, to rent account. Rent का अमाउंट कितना दिया हुआ है 16,800, लिख लीजिए 16,800। अब इसमें बोल रहा है आउटस्टैंडिंग इन दी एंड है और आउटस्टैंडिंग इन द बिगिनिंग भी है, सेम अमाउंट है, वो अलग बात है। 1400 पर मंथ 6 मंथ्स के लिए, तो 1400 इंटू 6 आ रहा है 8400। ऐड भी कर लीजिए लेस भी कर लीजिए, नेट अमाउंट पे तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ा।
सर ये क्यों दिया फिर, खिल्ली उड़ाने के लिए? नहीं, बैलेंस शीट के लिए। बैलेंस शीट में जाएगा outstanding in the end, outstanding in the beginning.
तो आउटस्टैंडिंग रेंट 8400 दोनों बैलेंस शीट में जाएगा, आउटस्टैंडिंग रेंट 8400 और नीचे वाला बैलेंस शीट में भी आउटस्टैंडिंग रेंट 8400।
हो गया कंप्लीट। इसके बाद क्या है सर, चलिए उसके बाद, अ, सैलरी टू ऑफिस स्टाफ बोला हुआ है।
सैलरी टू ऑफिस स्टाफ बोला है 24,500। सैलरी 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 कहाँ है सैलरी? सैलरी कोई एडजस्टमेंट है सैलरी का? सैलरी का मेरे को कोई एडजस्टमेंट नहीं दिख रहा है। सैलरी का सर कोई एडजस्टमेंट नहीं है, बहुत अच्छा बात है। तो सैलरी हो गया डायरेक्टली 24,500 टू सैलरी 24,500। कोई चीज़ का एडजस्टमेंट नहीं रहता, विश्वास ही नहीं होता कभी-कभी तो एक मिनट के लिए हाँ, एडजस्टमेंट नहीं है। Next, electricity charges 7,200, no adjustment to electricity charges 7,200। Next, by honorarium 43,500, 43,500 to honorarium. ये सब आइटम्स क्या होता है सर, अगर अभी आप वीडियो देख रहे हो, आगे बहुत सारा वीडियोस अपलोड किया हुआ है, ऑनरेरियम उसमें एक्सप्लेन्ड है, प्लस हम लोग का कोर्स अवेलेबल है उसमें भी है, प्लस आप क्लास नहीं करते हो तो मेरा क्या गलती है। नेक्स्ट, बुक्स, बुक्स का अमाउंट कितना बोला हुआ है, 21,300। बुक्स का अमाउंट बोला हुआ है 21,300। तो क्लोजिंग बैलेंस शीट में books add new books 21,300। By office expense 45,000 normal खर्चा, टू ऑफिस एक्सपेंस 45,000। नया नया फिक्स डिपॉजिट कराए हैं सर आप, बाय 3% फिक्स डिपॉजिट 80,000,
फर्स्ट अक्टूबर को कराए हैं। पहले तो फिक्स डिपॉजिट किधर जाएगा, नया वाला बैलेंस शीट में कितना जाएगा,
80,000। तो नया वाला बैलेंस शीट में 3% फिक्स्ड डिपॉजिट 80,000। अभी फर्स्ट अक्टूबर को कराए हो 80,000 का फिक्स्ड डिपॉजिट, तो इंटरेस्ट कितना मिलना चाहिए, 80,000 इंटू 3% इंटू सिक्स बाई ट्वेल्व,
सिक्स मंथ्स के लिए 1200 रुपीज आ रहा है,
1200 रुपीज आ रहा है। वो यहाँ मिला है हम लोग को?
नहीं मिला है हम लोग को, मिलना चाहिए था।
इनकम में लिखिए by interest on FD, FD 80,000 into three by hundred into six by twelve, this is giving us 1200।
लेकिन हम लोग को क्या मिला है इंटरेस्ट? नहीं मिला है।
Accrued interest closing balance sheet में लिख लीजिए, accrued interest on FD 1200।
तो एफडी कराए हैं, उस पर इंटरेस्ट मिलना बाकी है, तो वो भी हम लोग का एसेट है, मिल जाता तो कैश में ऐड कर देते, नहीं मिला इसीलिए हम लोग एसेट में ऐड कर दिए। कंप्लीट पूरा adjustment.
Next,
by balance sheet, by balance CD जाएगा बैलेंस शीट में,
cash in hand, cash at bank
2000, 24,200,
2000 and 24,200। तो यहां पे हम लोग क्या लिखेंगे, cash in hand, cash at
bank
2000 और 24,200।
हो गया सर, रिसीट पेमेंट अकाउंट पूरा कंप्लीट, रिसीट पेमेंट अकाउंट पूरा पूरी कंप्लीट हो गया। नीचे का एडजस्टमेंट्स पे आप ध्यान देते हैं। In the beginning of the year the club possessed books of 2 lakh, books है 2 लाख का और फर्नीचर है 85,000 का। Books 2 lakh opening balance sheet में, बुक्स 2 लाख एंड 85,000 का क्या बोला था, फर्नीचर, फर्नीचर 85,000 का फर्नीचर। तो books 2 lakh closing balance sheet में भी जाएगा, बुक्स 2 लाख एंड उसके नीचे कहीं पे फर्नीचर डाल देते हैं 85,000 का इनर कॉलम में, फर्नीचर 85। क्यों सर इनर कॉलम में डाल रहे हैं आप? क्योंकि आउटर कॉलम में डेप्रीसिएशन माइनस करने के बाद लिखेंगे। चलिए ये पैराग्राफ पूरा कंप्लीट है अपना। अच्छा और एक एडजस्टमेंट दिख गया, write off 5,000 and 11,300 on furniture and books. तो डेप्रीसिएशन मिल गया हम लोग को, तो डेप्रीसिएशन में डालना है 5,000 और 11,300। तो इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में एक्सपेंस साइड माने debit side to depreciation. Write off का मतलब होता है डेप्रीसिएशन, टेंजिबल एसेट पे राइट ऑफ का मतलब डेप्रीसिएशन, इनटेंजिबल पे राइट ऑफ का मतलब एमोर्टाइजेशन। NPO में गुडविल कहां से आएगा, तो टेंशन नहीं है, डेप्रीसिएशन तो आएगा। डेप्रीसिएशन आ रहा है फर्नीचर पे और बुक्स पे, अमाउंट तो पक्का भूल गए फिर से। तो फर्नीचर पे बोल रहा है 5,000 और 11,300, टोटल कितना हो रहा है 16,300 टोटल डेप्रीसिएशन। तो फर्नीचर पे 5,000 माइनस कर दीजिए, तो क्लोजिंग बैलेंस शीट में माइनस डेप्रीसिएशन 5,000, तो नेट अमाउंट कितना आ गया 80,000। और सर आपके पास बुक्स में आ रहा है 11,300, बुक्स में 11,300 लेस डेप्रीसिएशन 11,300, तो नेट अमाउंट कितना बैठ रहा है, इधर तो 10 हो गया, टू लाख टेन आ रहा है। और सर यहां पर डेप्रीसिएशन भी लिख दिए, और तो कोई एडजस्टमेंट नहीं है, कंप्लीट। अब सबसे पहले क्या बैलेंस करेंगे, सबसे पहले बैलेंस करेंगे हम लोग opening balance sheet. Opening balance sheet जब बैलेंस करेंगे तो हम लोग को क्या मिलेगा, हम लोग को मिलेगा capital fund, capital fund balancing figure आएगा 10,000, 21,900, 3,500, 2 लाख, 85,000। टोटल आ गया 320400, 320400 माइनस 8,400 आ गया 3,12,000। यही कैपिटल फंड ऊपर कैरी फॉरवर्ड करेंगे 3,12,000 और उसको 25 से ऐड कर देंगे। अच्छा नहीं नहीं 25 से ऐड अभी नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं, सॉरी सॉरी, पहले सरप्लस तो निकालें हम लोग, पहले सरप्लस तो निकालें। To surplus बैलेंसिंग फिगर निकलेगा। चलिए सर सरप्लस निकालिए, सरप्लस निकालिए सर। 25,500 plus 161,000 plus 16,500 plus 5,600 plus 1,200. This is coming to 209800. Noise pollution इतना होता है ना भाई, मेरे पीछे इतने सारे गाड़ी हॉर्न मार रहे हैं, आदमी क्या कराए साउंड प्रूफ करने के लिए बताओ। इंडिया इंडिया कब नहीं रहेगा। Twenty five, twenty four five hundred minus seven thousand two hundred minus forty three five hundred minus forty five thousand minus sixteen thousand three hundred, fifty six thousand five hundred. ये आ गया बैलेंसिंग फिगर 56,500। ये 56,500 ऐड कर लेते हैं इधर में, 56,500 ऐड सरप्लस, तो 56,500 प्लस 25,000 प्लस 3,12,000, 393500। देख लेते हैं हम लोग का बैलेंस शीट मैच हो रहा है क्या। प्लस 8,400, 401900। इधर भी आना चाहिए 401900। देख लेते हैं आ रहा है कि नहीं आ रहा है। 4,500, 2,10,000, 80,000, 1,200, 2,000, 24,200 प्लस 80,000 आ गया, मैच हो गया। बैलेंस शीट मैच होने का खुशी जो कभी नहीं खत्म होगा, इतना साल हो गया पढ़ाते हुए कभी नहीं, आज भी कोई भी सब मैच होता है बैलेंस शीट खुशी उतना ही होता है। 401900 कितना हुआ भाई, देख लेते हैं, आंसर मैच करा लेते हैं एक बार। आंसर दिया है? हाँ दिया है ना, ये रहा। चलिए सरप्लस 56,500 करेक्ट, कैपिटल फंड आया 3,12,000 वो भी करेक्ट, और बैलेंस शीट का टोटल 401900 ये भी करेक्ट। तो ये रहा सर हम लोग का इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट, ये रहा हम लोग का बैलेंस शीट, ये रहा हम लोग का ओपनिंग बैलेंस शीट। कोई लेजर बनाने का जरूरत नहीं पड़ा इस बार। Subscriptions Account इतना सा में ही हो गया, देखो इतना सा में ही हो गया, कोई एडजस्टमेंट खास था नहीं। समझ गए सर, क्या बात है। 47 इज ओवर। ओके चलिए सर स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 48 के साथ। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 48 के साथ। अब क्वेश्चन नंबर 48 में क्या बोला है, from the following receipt and payment account and additional information prepare income expenditure and balance sheet of Rural Literacy Society as on 31 March 2021। तो भाई और एक क्वेश्चन मिला है, ये क्या है, ये हम लोग के लिए इनकम एक्सपेंडिचर और बैलेंस शीट बनाना है फिर से। चलिए सर सारा आइटम दिया हुआ है यहाँ पर, कुछ खास तो नहीं लग रहा है। सब्सक्रिप्शन को लेके थोड़ा सा एडजस्टमेंट है, सब्सक्रिप्शन को लेके थोड़ा सा एडजस्टमेंट है, सैलरी को लेके थोड़ा सा एडजस्टमेंट है, रेंट को लेके है, एंड ओपनिंग के लिए कुछ कुछ फिगर दिया हुआ है बेसिकली। तो we need to prepare two balance sheet again, दो तो बैलेंस शीट बनाना है और एक तो इनकम एक्सपेंडिचर बनाना है, ठीक है। तो opening balance sheet capital fund निकालने के लिए बनाना ही पड़ेगा और क्लोजिंग बैलेंस शीट तो सम के लिए बनाना पड़ेगा। तो पहले बना रहे हैं हम लोग इनकम एक्सपेंडिचर का फॉर्मेट, लीजिए सर बन गया। इसके बाद आएगा दो तो बैलेंस शीट। बैलेंस शीट तो हम टुकली मार सकते हैं, हमको ऐसा लग रहा है, काश पेस्ट हो जाए। हो गया, नाइस। देखिए दो तो बैलेंस शीट पेस्ट हो गया, क्या बात। देखा मेहनत कितना बच जाता है ना। चोर बनो तो पूरा बनो, आधा चोर कभी ना बनो। ईयर क्या दिया है 2021, तो एक तो 2021 है, ये 2020 बनेगा। ये बनेगा हम लोग के लिए ओपनिंग बैलेंस शीट, ये बनेगा हम लोग के लिए क्लोजिंग बैलेंस शीट, और ये बनेगा हम लोग के लिए income expenditure account, income expenditure account debit और क्रेडिट। ठीक है सर, स्टार्ट करते हैं। चलिए, तो अपने पास ये सारा फिगर दिया हुआ है रूरल लिटरेरी सोसाइटी का, और यहाँ पर आ गया है हम लोग के पास पहले तो बैलेंस बीडी। तो ये बैलेंसेस कहाँ जाता है, बैलेंस शीट में, ओपनिंग बैलेंस शीट में 40,000 एंड 1,55,500 ओपनिंग बैलेंस शीट में। Cash in hand, cash at bank 1 lakh, अंदर क्यों लिख रहे, बाहर ही लिख लेते हैं, 1,55,500, 1,55,500। और कैश इन हैंड आ रहा है कितना, 40,000, 40,000। टू सब्सक्रिप्शन, सब्सक्रिप्शन को लेके तीन फिगर दिया हुआ है। तो सब्सक्रिप्शन, अब आप देखिए सब्सक्रिप्शन में क्या एडजस्टमेंट है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाएंगे, लेकिन Subscriptions Account का लेजर बना लेंगे। मेरे को ऐसा लग रहा है we should make the subscription का लेजर। तो सब्सक्रिप्शन का लेजर ऊपर बना लेते हैं, जगह थोड़ा कम पड़ रहा है हम लोग को। ये क्वेश्चन नंबर 48 का है, तो ये क्वेश्चन नंबर 48 का है वर्किंग नोट। ये पीडीएफ अवेलेबल है हम लोग का वेबसाइट पे, उससे डाउनलोड कर लेना। तो ये आगे आपने लिखा सब्सक्रिप्शन का अकाउंट, ठीक है सर। चलिए Subscriptions Account, Subscriptions Account तीनों साल का मिला के कितना मिला है, 2,82,000। तो यहां पे लिख लेंगे by receipt payment account 2,82,000। फिर से सब्सक्रिप्शन का logic is available in another video, link is usually attached. And, uh, इसमें से 21-22 का बोल रहा है 5,000, मतलब नेक्स्ट ईयर का एडवांस 5,000। तो यहां पे लिख लीजिए to balance CD closing advance, closing advance है 5,000।
लिख लिए। अब उसके बाद क्या है सर, 2,65,000 इस ईयर का मिला है, होल्ड पे रखो इस थॉट को, एंड 1920 का 12,000 लिखा है, ये दोनों को हम लोग होल्ड पे रखेंगे। कब तक होल्ड पे रखेंगे? जब तक हम लोग एडजस्टमेंट स्टार्ट नहीं करते। होल्ड करिए। लेगेसी कर लेते हैं, लेगेसी सर कुछ बोला नहीं है स्पेसिफिक, तो इनकम ट्रीट करेंगे 12,500, इनकम में ले जाइए इसको बाय लेगेसी, स्पेसिफिक नहीं बोला है, कोई पैसा दिया, legacy is just like almost same like donation, 12,500। Next, government का ग्रांट मिला है हम लोग को 1,20,000, क्यों मिला है स्पेसिफिक नहीं बोला है, तो directly general government grant, government हम लोग को बहुत अच्छा काम किया, थोड़ा सा पैसा दे दिया 1,20,000, एकदम खुशी खुशी ले लिए। उसके बाद sale of old furniture, sale of old furniture 37,000, पुराना फर्नीचर हम लोग बेचे और उसका बुक वैल्यू था, और उसका बुक वैल्यू था 50,000। सर ये भी आसानी से नहीं बनेगा, ये आसानी से नहीं बनेगा, इसके लिए आपको लेजर बनाना पड़ेगा फर्नीचर का। चलिए सर फर्नीचर का भी लेजर बना लेते हैं इधर, छोटा सा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। ये लीजिए फर्नीचर, ठीक है सर। अब फर्नीचर में क्या करना है सर, पुराना फर्नीचर बेचे हम लोग 37,000 का, ठीक है, तो यहां पे लिख लीजिए बाय रिसीट पेमेंट अकाउंट 37,000, लेकिन उसका बुक वैल्यू कितना था, उसका बुक वैल्यू वाज 50,000, तो लॉस हुआ है 13,000 का लॉस हुआ है, तो जो लॉस हुआ है यहां पे लिखेंगे by income expenditure account, bracket में लॉस 13,000, 13,000 का लॉस हुआ है, ये इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में जाएगा। तो to loss on sale of furniture 13,000, loss जाता है, पूरा अमाउंट नहीं जाता है, ठीक है। उसके बाद आ गया interest received on FD 4,500, income है, by interest on FD, FD 4,500। उसके बाद कुछ है, जनरल एक्सपेंस बोला है 32,000, लिख लीजिए to general expense, to general expense 32,000 complete. उसके बाद न्यूज़पेपर बोल दिया है 18,500, न्यूज़पेपर बोल दिया है 18,500, ठीक है सर, टू न्यूज़पेपर 18,500। इलेक्ट्रिसिटी बोल दिया है 30,000, लिख लो भैया टू इलेक्ट्रिसिटी 30,000। और कुछ बाकी है, fixed deposit with bank, fixed deposit with bank 1,80,000 का फिक्स्ड डिपॉजिट कराए हम लोग, तो ये तो पहले बैलेंस शीट में ले जाइए सर, क्लोजिंग बैलेंस शीट में फिक्स्ड डिपॉजिट कितना का कराए हैं? वन लाख एट्टी थाउजेंड का, ठीक है, डाल दिए। और थर्टीएथ सितंबर को कराए हम लोग, टेन परसेंट पर एनम मिलना चाहिए था। ये क्यों दिया है सर? इंटरेस्ट निकालने के लिए। सो इंटरेस्ट कितना आ रहा है? इंटरेस्ट कितना आ रहा है? One lakh eighty into ten percent into six by twelve. Thirtieth September, तो सितंबर को नहीं लेंगे, अक्टूबर से लेंगे इंटरेस्ट। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, सिक्स मंथ्स हुआ। तो सिक्स मंथ्स के लिए ten percent per annum for one lakh eighty is coming to nine thousand rupees, nine thousand rupees. So हम लोग को इंटरेस्ट मिलना कितना चाहिए? नाइन थाउजेंड। और यहां पर देखिए इंटरेस्ट मिला है सिर्फ फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट हो गया फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ठीक है। तो interest on FD inner column में कर देते हैं फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ऐड कर लेते हैं आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट। एक्रूड इंटरेस्ट लिखना बेटर है सर, आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट नहीं, एक्रूड इंटरेस्ट। एक्रूड मतलब income earned but not received, four thousand five hundred, total आ गया नाइन थाउजेंड। और ये फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड मिला नहीं है, मिलेगा, वादा किया है। तो यहां पर एसेट में लिख लीजिए बैलेंस शीट में, क्लोजिंग बैलेंस शीट में accrued interest four thousand five hundred, accrued interest four thousand five hundred. Okay sir, next books. Books कितना का परचेज किए हम लोग? सेवेंटी थाउजेंड। तो क्लोजिंग बैलेंस शीट में बुक्स एड न्यू सेवेंटी थाउजेंड। उसके बाद salary thirty six thousand, to salary thirty six thousand, inner column किए, कोई ना कोई एडजस्टमेंट मिल जाएगा सैलरी को लेके। फिर रेंट सिक्सटी फाइव थाउजेंड, इसमें भी एडजस्टमेंट मिल जाएगा, to rent sixty five thousand. Next postage charges three thousand, ये तो नॉर्मल है, postage charges to postage three thousand. और कुछ है सर? फर्नीचर परचेज्ड, नया फर्नीचर परचेज हुआ है वन लाख फाइव थाउजेंड, इसको यहां मत लिखिए, फर्नीचर अकाउंट बनाए थे हम लोग वन लाख फाइव थाउजेंड, तो यहां लिखिए to receipt payment account one lakh five thousand. कब परचेज किए इसका डेट नहीं दिया है, कब परचेज किए इसका डेट नहीं दिया है, छोड़ो। फिर आ गया closing balances, cash in hand cash at bank, ये तो क्लोजिंग बैलेंस शीट में जाएगा, cash in hand cash at bank thirty और eighty two,
thirty eighty two, cash in hand cash at bank.
ठीक है सर। अब, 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 अब क्या करना है? अब एडिशनल इंफॉर्मेशन पे आइए। Subscription outstanding as on thirty first March two thousand twenty, twenty thousand, तो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन बोल दिया है 20,000 in the beginning, 31 March 2020 मतलब ओपनिंग, ओपनिंग तो 20,000 ओपनिंग है, तो यहां पर Subscriptions Account में लिख लेते हैं टू बैलेंस बीडी 20,000, इसका मतलब होता है ओपनिंग आउटस्टैंडिंग, और बाय बैलेंस सीडी इसका मतलब क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग, इसका अमाउंट दिया हुआ है 20,000 दिया था, और क्या लिखा हुआ था 15,000, 31 मार्च 2021 बोला है 15,000। और सब्सक्रिप्शन को लेके कोई बात किया है? सब्सक्रिप्शन को लेके और कोई बात नहीं किया, तो सब्सक्रिप्शन का अमाउंट निकाल सकते हैं हम लोग आराम से। पहले सब्सक्रिप्शन निकाल लीजिए, जो बचेगा वो चला जाएगा टू इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में, ठीक है। तो two lakh eighty two plus fifteen thousand, this is coming to two lakh ninety seven thousand, two lakh ninety seven thousand minus twenty thousand minus five thousand, कितना आया 2,72,000। ये है हम लोग का बैलेंसिंग फिगर 2,72,000। इसको ट्रांसफर कर लीजिए तो इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में आएगा by subscription 2,72,000, 2,72,000। सही है भाई, ये हो गया सब्सक्रिप्शन का एडजस्टमेंट, लेकिन पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है क्योंकि सब्सक्रिप्शन में सर अब बैलेंस शीट का आइटम्स को देख लेते हैं हम लोग, बैलेंस शीट का आइटम्स को देख लेते हैं। ओपनिंग आउटस्टैंडिंग कितना बोल रहा है 20,000, ओपनिंग आउटस्टैंडिंग कितना बोल रहा है 20,000, तो ओपनिंग बैलेंस शीट में चले जाइए, ओपनिंग बैलेंस शीट में चले जाइए। आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन एसेट है ना अपने लिए, मिलना बाकी था 20,000, ये आ गया अपने पास 20,000। और क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग कितना बोला था 15,000, तो क्लोजिंग बैलेंस शीट में एसेट में डाल लीजिए आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन ट्वेंटी, ओ सॉरी 15,000, 15,000, सही है। तो ये भी प्लेस कर दिए बैलेंस शीट में, ये भी प्लेस कर दिए बैलेंस शीट में, ये तो रिसीट पेमेंट में प्लेस कर चुके हैं और ये इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में 2,72,000 आ गया। तो बचा क्या है क्लोजिंग एडवांस, एडवांस अपने लिए लायबिलिटी होता है NPO के लिए, तो क्लोजिंग बैलेंस शीट में लिखिए advance subscription
5,000, assets, liability side में एडवांस सब्सक्रिप्शन 5,000, 5,000 ही था ना भाई, हाँ 5,000
लिख लिया,
लायबिलिटी साइड में लिख दिए।
चलिए कंप्लीट। तो फर्स्ट एडजस्टमेंट अब पूरा कंप्लीट हो गया, सब्सक्रिप्शन का जो करना था कर दिया। उसके बाद आते हैं sir salary outstanding in the end, बोल रहा है 6,000, 31 मार्च 2021 मतलब दी एंड, सैलरी आउटस्टैंडिंग कितना 6,000, तो ऐड करिए सैलरी में, add outstanding in the end सिक्स थाउजेंड, टोटल आ गया फोर्टी टू थाउजेंड, सिक्स थाउजेंड ही था ना, हाँ जी। तो क्लोजिंग बैलेंस शीट में जाएगा outstanding salary liability, outstanding salary six thousand चला गया, आउटस्टैंडिंग सैलरी चला गया। उसके बाद क्या आने वाला है? उसके बाद आने वाला है sir one month rent paid in advance. One month rent paid in advance बोल रहा है, हम लोग एडवांस में पेमेंट कर दिए एक महीना रेंट का, लेकिन एक मंथ रेंट का अमाउंट बोला ही नहीं है, एक महीना का कितना होता है ये तो बोला ही नहीं है, लेकिन बोल दिया एक महीना एडवांस में दे दिए। अगर आप पूरा साल का रेंट देते हो दैट इज फॉर ट्वेल्व मंथ्स, और अगर आप एक महीना एडवांस दे देते हो टोटल कितना हो जाता है थर्टीन मंथ्स। तो थर्टीन मंथ्स का अमाउंट कितना बोला है सिक्सटी फाइव थाउजेंड, तो एक मंथ का अमाउंट कितना हुआ sixty five thousand by thirteen is equal to five thousand. तो एडवांस कितना हुआ सिर्फ एक महीना का फाइव थाउजेंड। तो यहां पे लेस करिए, लेस एडवांस फाइव थाउजेंड, तो sixty thousand belongs to this year और ये फाइव थाउजेंड नेक्स्ट ईयर चला जाएगा, तो एसेट बन गया अपने लिए। लिखिए एडवांस रेंट, एडवांस रेंट या रेंट पेड इन एडवांस फाइव थाउजेंड, ये आ गया क्लोजिंग बैलेंस शीट में। सिक्सटी फाइव जो रेंट दिए हैं उसमें से एक महीना नेक्स्ट ईयर का है, एडवांस है, तो एसेट बन गया अपने लिए, और वो इस ईयर में नहीं गिनाएगा, तो सिक्सटी फाइव से फाइव माइनस किया, फाइव कहां से आया सर, सिक्सटी फाइव बाई थर्टीन, एक महीना का रेंट, वही तो एडवांस है। नेक्स्ट ऑन फर्स्ट अप्रैल 2020 ओपनिंग फर्नीचर कितना है वन लाख ट्वेंटी और बुक्स कितना है five thousand. Furniture one lakh twenty, books fifty. Furniture one lakh twenty, books fifty thousand. तो बुक्स तो मैं यहां पर प्लेस कर दे रहा हूं, बुक्स तो डायरेक्टली फिफ्टी थाउजेंड यहां पर प्लेस करके टोटल वन लाख ट्वेंटी कर दे रहा हूं मैं क्लोजिंग बैलेंस शीट में। लेकिन फर्नीचर को लेके अभी थोड़ा सा डिस्कशन करना अभी भी बाकी है, तो यहां मैं बना देता हूं एक तो फर्नीचर, ठीक है, मैं एक बना दिया हूं फर्नीचर, लेकिन फर्नीचर का लेजर बना हुआ है हम लोग के पास, तो उसको देखेंगे अब। फर्नीचर का ओपनिंग बैलेंस बोला है वन लाख ट्वेंटी, तो यहां पे लिख लेते हैं to, to balance BD one lakh twenty. अब हम लोग के पास क्या आएगा, इसका एक्चुअल क्लोजिंग वैल्यू आएगा, तो one lakh twenty plus one lakh five आ गया, two lakh twenty five, two lakh twenty five minus thirty seven minus thirteen, one lakh seventy five thousand आ रहा है सर इसका क्लोजिंग, वन लाख सेवेंटी फाइव आ रहा है इसका क्लोजिंग। ये जाएगा आपका क्लोजिंग बैलेंस शीट में वन लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड। तब से इसीलिए तो हम लोग फर्नीचर अकाउंट बना रहे थे, वन लाख सेवेंटी फाइव।
अब हुआ कंप्लीट, अब हुआ है कंप्लीट क्वेश्चन पूरा, कोई और एडजस्टमेंट पेंडिंग नहीं है, ऑल डन। तो अब क्या करेंगे अब हम लोग, अब आप देखिए जो ओपनिंग बैलेंस शीट है उसका कैपिटल फंड निकालते हैं। लाइबिलिटी में कुछ भी नहीं है, कोई बात नहीं। कैपिटल फंड का बैलेंसिंग फिगर कितना आ रहा है सर? एसेट साइड का टोटल करना होगा, forty thousand plus one lakh fifty five five hundred plus twenty thousand plus one lakh twenty thousand plus fifty thousand, three eight five five double zero, three eight five five double zero. यही हो गया आपका कैपिटल फंड,
यही हो गया आपका कैपिटल फंड। एक सेकंड रुकिए, एक सेकंड रुकिए, मेरे को ऐसा अचानक से लगा कुछ मिसिंग तो नहीं है। नहीं नहीं, सब ठीक है, सब ठीक है, सब ठीक है, ठीक है। Three eight five five double zero.
अब यहाँ पर लिख लीजिए कैपिटल फंड three eight five five double zero, लेकिन इसमें ऐड करना होगा सरप्लस, तो सरप्लस कैलकुलेट करिए इनकम एक्सपेंडिचर को बैलेंस करके, इनकम एक्सपेंडिचर को बैलेंस करना होगा तो twelve thousand five hundred plus one lakh twenty plus nine thousand plus two lakh seventy two thousand कितना आ रहा है? Four one three five double zero, four one three five double zero. अब इसमें अपने लोग बैलेंस कर लेते हैं, to surplus minus three thousand minus thirteen thousand minus thirty two thousand minus eighteen five hundred minus thirty thousand minus forty two thousand minus sixty thousand, two lakh fifteen thousand,
two lakh fifteen thousand,
two lakh fifteen thousand, two lakh fifteen thousand में ऐड कर दीजिए सरप्लस में, कैपिटल फंड में, sorry. This is coming to six zero zero five double zero. And अगर हम लोग इसका पूरा टोटल करते हैं, देखते हैं बैलेंस शीट मैच हो रहा है कि नहीं, plus eleven thousand, six one one five double zero. इधर भी देख लेते हैं सेम आ रहा है कि नहीं, आना तो चाहिए। Six one one five double zero, let's see, five thousand plus one lakh eighty plus four thousand five hundred plus one lakh twenty plus one lakh seventy five plus thirty thousand plus eighty two thousand plus fifteen thousand,
match हो गया। ओहो हो हो हो। अब देखते हैं आंसर बुक से मैच हो रहा है कि नहीं, बुक से मैच हो रहा है कि नहीं।
बैलेंस शीट का आंसर तो मैच हो गया, सरप्लस भी मैच हो गया, कैपिटल फंड भी मैच हो गया,
सब डन, सब का सब मैच हो गया। समझे हैं सर?
ये रहा आपका पूरा का पूरा इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट।
ठीक है, ये रहा आपका पूरा का पूरा closing balance sheet, six double one five double zero total आएगा। और ये रहा आपका opening balance sheet. Sir opening balance sheet क्यों बनाते हैं? ये कैपिटल फंड निकालने के लिए, वरना आप कैपिटल फंड यहां ऊपर वाला बैलेंस शीट में पोस्ट कैसे करोगे? तो ये रहा आपका ओपनिंग बैलेंस शीट। ठीक है भाई, अब नेक्स्ट क्लास में हम लोग कंटिन्यू करेंगे क्वेश्चन नंबर 49 के साथ। ये था आपका क्वेश्चन नंबर 48 तक का कवरेज।